Hello everyone, hello everyone, good evening. जल्दी से जल्दी बताओ, आपको आवाज़ आ रही है? Hello everyone, good evening everyone, good evening. हाँ जी आ रही है, बहुत बढ़िया। अगर आपको आवाज़ प्रॉपर तरीके से सुनाई दे रही है। ओके सो गाइज, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं हमारा टॉपिक Lok Sabha. जी जल्दी से जल्दी जहाँ पे भी आप क्लास शेयर करते हैं तो फटाफट ये क्लास शेयर कर दीजिए, ठीक है। सो इसको हम डिटेल में टॉपिक को डिस्कस करेंगे। Just a second. Good evening everyone, good evening. चलिए सो गाइज, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Lok Sabha के बारे में, indian polity का टॉपिक बहुत डिटेल में डिस्कशन हमारी प्रॉपर तरीके से होगी, ठीक है। और एक सेकंड रुकिए, जस्ट ए सेकंड। हाँ चलिए सो गाइस स्टार्ट करते हैं Lok Sabha का टॉपिक। और Lok Sabha जो है, हमने पार्लियामेंट के अंतर्गत जो है राष्ट्रपति के बारे में पढ़ लिया है, उपराष्ट्रपति के बारे में पढ़ लिया था, राज्यसभा भी मैंने आपको पढ़ा दिया है। आज हम लोअर हाउस यानी कि Lok Sabha के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। और Lok Sabha के अंतर्गत क्या चीजें आती हैं, जैसे Lok Sabha मेंबर्स वगैरह, speaker, deputy speaker, pro tem speaker, ये सब चीजें के बारे में हम आज डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। क्लियर? चलिए जी स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। और इस क्लास को लेके आ रहा हूं मैं, मेरा नाम है dr vipan goyal. बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, जो है आपको जो मेरा एक Batch है, live batch, that is the general awareness selection batch, जो है हमारी क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त को।
सिर्फ और सिर्फ 9 दिन रह गए हैं। अगर आप इस बैच में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं। और इस बैच के अंतर्गत ये 31 तारीख को स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है, और शाम को 7 बजे हमारी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। इस बैच के अंतर्गत जैसे आज हम डिस्कस करेंगे टॉपिक Lok Sabha का, वैसे ही हम इसमें प्रॉपर तरीके से डिस्कस करेंगे। आ, सारे topics, polity, history, geography, environment, world history, geography और जितने भी हमारे साइंस एंड टेक, साइंस के टॉपिक्स, आर्ट एंड कल्चर, सब इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं। और इस बैच के अंतर्गत 5 दिन आपकी क्लासेस रहेंगी, 2 घंटे आपकी क्लास होगी और आधा घंटा आपको एक्स्ट्रा दिया जाएगा फॉर द डाउट सेशन। हर दिन डाउट्स क्लियर कर सकते हैं जैसे जैसे हमारी क्लास होगी, और 5 दिन लगातार क्लासेस चलेंगी, छठे दिन डाउट सेशन होगा और सातवें दिन जो है आपका प्रॉपर तरीके से जो है उस चीज का टेस्ट हुआ करेगा। हर क्लास के साथ कुछ क्वेश्चंस आपको मिला करेंगे घर पे अटेम्प्ट करने के लिए और कुछ क्वेश्चन जो हैं आपको मॉक टेस्ट में मिला करेंगे। और इससे जो है आपकी प्रॉपर तरीके से होलिस्टिक अप्रोच होगी एक तैयारी करने की कि आप कैसे तैयारी आ, मैं करवा रहा हूं और आप कर रहे हैं। और इस बैच में सिर्फ और सिर्फ मैं जैसे बोलूंगा वैसे आपको पढ़ना होगा। That's why it is called selection batch. जिस तरीके से मैं आपको गाइड करूंगा उसी तरीके से आपको चलना होगा और उसी तरीके से आपको पढ़ना होगा और आपकी तैयारी करवाऊंगा मैं, लेकिन करेंगे आप लोग, ठीक है। सिर्फ मैं गाइड कर सकता हूं लेकिन पढ़ना आपको ही पड़ेगा। अगेन मैं बता रहा हूं, चीजें मैं समझा सकता हूं, समझनी आपको पड़ेंगी, पढ़नी आपको पड़ेगी, मेहनत आपकी होगी, लेकिन मैं एक रास्ता दिखाऊंगा इस बैच के अंतर्गत। और ये सारा बैच जो है आपको कहां पे मिल जाएगा, हमारा study IQ ऐप पे या हमारी वेबसाइट के ऊपर। और ये जो study IQ ऐप आप जैसे आप अपलोड डाउनलोड करेंगे या वेबसाइट खोलेंगे, होम पेज नजर आएगा, यहां पे दिखेगा सर्च बार, सर्च बार में डाल देना लाइव, सर्च बार में डाल देना लाइव। जैसे आपने लाइव डाला ना तो आपको ये कोर्स नजर आ जाएगा, लाइव जनरल अवेयरनेस का कोर्स नजर आ जाएगा ये। तो ऐसे आपको दिखेगा और क्लिक करना और इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं। अदरवाइज होम पेज पे नजर आएगा, आप जस्ट लॉन्च के बटन में जाना तो जस्ट लॉन्च में आपको व्यू ऑल करके जो है ये नजर आ जाएगा, क्लियर। और इसके अलावा हमारा एक पेड कोर्स और है 10,000 एमसीक्यू कोर्स, जो कि प्रॉपर तरीके से हमारा एमसीक्यू कोर्स है, बेस्ट सेलिंग सेक्शन में और जस्ट लॉन्च सेक्शन में देखने को आपको मिलेगा। बाकी सारे अपडेट्स वगैरह जो होंगे लेक्चर्स के रिगार्डिंग, कौन कौन से हम अपलोड कर रहे हैं, या यूट्यूब की क्लासेस, पीडीएफ वगैरह, वो सब कुछ यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। मेरे साथ यहाँ पे 1,40,000 प्लस बच्चे जुड़े हुए हैं, तो आप भी आके जुड़ सकते हैं और मुझे आप मैसेज कर सकते हैं आप अगर आपको कुछ पूछना हो इस कोर्स के रिगार्डिंग और एनीथिंग, क्लियर। और यहाँ पे फेसबुक के ऊपर आप फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम के ऊपर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, और कोई पेपर डाउट्स हो, क्वेश्चन हो, आप मुझे यहाँ पे ईमेल कर सकते हैं। So now the part is Lok Sabha. इस तरीके से हम पढ़ेंगे नहीं, और तरीका हमारा कौन सा होता है, अगेन रिटर्न वाला पोर्शन, क्लियर।
अब हम पढ़ेंगे डिटेल में इस टॉपिक के अंतर्गत, तो क्या है Lok Sabha के बारे में। यस, बहुत बढ़िया। अच्छा हाँ, इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप लोगों ने study IQ ऐप से कोई भी study IQ ऐप वेबसाइट से कोई भी कोर्स परचेज कर रखा है पहले, कोई भी एनी कोर्स, क्लियर, तो आप लोगों ने मुझे मैसेज करना है इंस्टाग्राम के ऊपर, टेलीग्राम के ऊपर, तो आपके लिए एक स्पेशल डिस्काउंट है। तो मैं आपको डिस्काउंट तभी शेयर करूंगा जब आप मुझे बताएंगे कि हाँ आप लोगों ने कौन सा कोर्स परचेज किया हुआ है, तो अब आपको मिल जाएगा। चलो स्टार्ट करते हैं आज के इस लेक्चर को। So start with the Lok Sabha. अब देखिए जी, Lok Sabha का मतलब क्या है? फर्स्ट ऑफ Lok Sabha, लोगों की सभा। लोगों की सभा मतलब क्या हुआ? House of people, house of people यानी कि लोगों की सभा, house of people. House of people का मतलब यहां पे यह है, हम लोग वोट करते हैं और ये जो लोग होते हैं, यानी कि जिसे हम एमपी कहते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, वो यहां पे आके बैठते हैं। क्लियर हो गया आप लोगों को? That's why it is called Lok Sabha. और इसको हम लोअर हाउस के नाम से भी जानते हैं, निचला सदन कहते हैं इसको, lower house. Clear? So this is important one. और ये एक टेम्परेरी हाउस भी है। टेम्परेरी का मतलब क्या होता है? मतलब टेम्परेरी मतलब अंतरिम, जिसे हम कहते हैं टेम्परेरी मतलब अंतरिम, दैट मींस इसको कभी भी भंग किया जा सकता है। भंग मतलब क्या हुआ? डिसॉल्व। इसको कभी भी हम क्या कर सकते हैं? डिसॉल्व कर सकते हैं। क्लियर हो गया आप लोगों को? वैसे तो कार्यकाल इनका पांच साल होता है, पांच साल से पहले भी भंग कर सकते हैं। That's why it is called the temporary house. So these are the other names of the Lok Sabha. Point clear हो गया आप लोगों को? These are the other names of the Lok Sabha. Clear हो गया आप लोगों को जी? अब बात करते हैं इनकी स्ट्रेंथ के बारे में। क्लियर? Lok Sabha की जो स्ट्रेंथ होती है, सबको पता है कि जो इनकी संख्या है मैक्सिमम, तो वो कितनी है? पांच सौ बावन। So this is the maximum strength. Clear हो गया आप लोगों को? तो this is the maximum strength. अब लेकिन अगर आपसे पेपर में क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि एट प्रेजेंट कितने लोग हैं, ये एट प्रेजेंट कितने हैं, मतलब अभी कितने प्रेजेंट हैं यहां पे, सो दैट इज 543। सो अभी प्रेजेंट कितने हैं? 543। लेकिन मैक्सिमम स्ट्रेंथ आपको मैंने बता दिया पांच सौ बावन है, 552 है। अब बात यहां पे ये आती है कि जो 543 हैं, यस 543 लोग हैं, ये कैसे आते हैं? तो इसमें हम डिवाइड करते हैं दो जगह के ऊपर, 530 और 13। 530 जो हैं आपके आते हैं स्टेट से चुन के, यानी कि राज्यों से चुन के आते हैं, यानी कि जो राज्य में हम वो लोग वोट करते हैं इन लोगों को, एमपीज को, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को, तो ये आते हैं। और 13 जो लोग आते हैं वो यूनियन टेरिटरी से देखने को हमें मिलते हैं, यानी कि केंद्र शासित प्रदेशों से हमें देखने को मिलते हैं। पहले क्या होता था, पहले क्या होता था, एट प्रेजेंट कितने होते थे? 545 होते थे पहले 2019 तक जो है आपका, क्लियर। लेकिन अब कितने हैं? 543। पहले क्या होता था? 543 प्लस 2, 543 तो यही होते थे। ये दो जो होते थे ये होते थे एंग्लो इंडियन, ये एंग्लो इंडियंस जो है, एक अमेंडमेंट हुई थी, एक संशोधन हुआ था, जिसके अनुसार जो हमारा एंग्लो इंडियंस है इसकी जो प्रावधान है, इनका जो कॉन्सेप्ट है, ये हमारे संविधान से हटा दिया गया था। और ये एंग्लो इंडियन कब हटाए गए थे? This is by the amendment act, 104th amendment act, constitution amendment act 2019। So ये क्वेश्चन भी पेपर में आपसे पूछा जा सकता है। पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को जी? ये एट प्रेजेंट की अगर मैं बात कर रहा हूं वो ठीक है, क्लियर हो गया आप लोगों को, समझ आया? चलिए अगली बात करते हैं। सबको पता है हमारी जो वोटिंग एज होती है जिसमें हम वोट करते हैं, सो हमारी जो वोटिंग एज है ये सबको पता है कितनी है, जो कि आर्टिकल कितने किसमें लिखी गई है, 326 में। हमारी वोटिंग एज कितनी है? 18 साल। पहले कितनी होती थी? 21 साल। 21 साल से 18 साल हुई, तो this is by the sixty first amendment act 1988, जो कि इंप्लीमेंट हुई थी 1989 में। So this is again important one, clear? आपको पता होना चाहिए अमेंडमेंट हुई थी, हमारी वोटिंग एज जो है 18 साल है। अब लोग 18 या 18 प्लस हम वोट कर सकते हैं, पहले हमारी 21 साल होती थी मिनिमम वोटिंग एज। क्लियर हो गया आप लोगों को? अब बात यह है कि जो 18 साल है ये किसमें लिखी गई है? आर्टिकल 326 में। And so this is called कि ये इसको हम क्या कहते हैं, this is called universal adult franchise. Universal adult franchise कहते हैं इसको, या फिर इसको यूनिवर्सल एडल्ट सफरेज के नाम से जानते हैं। इस वर्ड का मतलब यह होता है कि कोई भी पर्सन ऐसा जिसकी एज 18 है या 18 प्लस है वो वोट कर सकता है हमारे कहीं पे भी इलेक्शंस में। तो Lok Sabha में भी यही वोटिंग एज है हमारी, क्योंकि सारे इंडिया में ही वोटिंग एज है, ये है 18, तो ये आपको कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए। क्लियर? और अब बात करते हैं, पेपर में पूछ लेते हैं कि जो आर्टिकल 326 है ये हो गया क्या, राइट टू वोट का, यानी कि हमें वोट देने का अधिकार है। अब बात बताओ कि ये लिखा कहां पे गया है, आर्टिकल 326 में। क्लियर? 326 में लिखा गया है। So that's why right to vote जो हुआ वो क्या चीज होगी आपकी, this is a constitutional right, ये एक संवैधानिक अधिकार है आपका, क्योंकि संविधान में लिखा गया है। आर्टिकल कौन से आर्टिकल में, दैट इज इन द 326 में लिखा गया है। So this is very very important point. Clear हो गया आप लोगों को जी? क्लियर हो गया आप लोगों को? चलिए अब मैंने आपसे एक बात करी थी कि हमारी जो सीट्स हैं, Lok Sabha की सीट्स हैं एट प्रेजेंट कितनी है, 543। समझ आया? ये जो सीट्स होती हैं Lok Sabha की सीट्स, हर 10 साल बाद हम चेंज कर सकते हैं या करते हैं।
That means every census, जब हर 10 साल बाद जनसंख्या होती है आपकी, मतलब जनसंख्या होती है जब 10 साल बाद हम आ, करते हैं ना, चेंजेस करते हैं, तो सेंसस जब भी होता है तो Lok Sabha की सीटें भी आपकी चेंजेस करी जाती हैं, क्योंकि एक आपकी जो पॉपुलेशन के पीछे एक एमपी होता है। क्लियर? मतलब अब हम हम कह देते हैं फॉर एग्जांपल एक लाख के पीछे एक एमपी, तो it means जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ती चली जाएगी हर 10 साल बाद, तो एक लाख के पीछे एक एमपी होता चला जाएगा, या फिर उसको दोबारा से हम कहेंगे कि नहीं अब डेढ़ लाख है या दो लाख है या किसी भी तरीके से। सो उस चीज को, उस चीज की लिमिट क्या है कि ये, ये इस एरिया का एमपी जो है वो ये पर्सन होगा, तो इस एरिया को हम क्या कहते हैं, that is called delimitation commission. मतलब इस, इस, इस चीज की बाउंड्री को कौन बनाता है, that is called delimitation commission बनाता है, दैट जिसे हम क्या कहते हैं, परिसीमन आयोग कहा जाता है। पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को। और इसका मतलब क्या है कि ये बाउंड्री बना देगा कि हाँ इस एरिया के पीछे एक एमपी ये है, और ये कैसे पता लगेगा, हर 10 साल बाद पता लगेगा हमें। लेकिन डीलिमिटेशन कमीशन जो होता है, परिसीमन आयोग जो होता है, ये हमेशा राष्ट्रपति द्वारा बनाया जाता है, इसको अपॉइंट किया जाता है, और वैसे कोई परमानेंट नहीं है, लेकिन राष्ट्रपति द्वारा बनाया जाता है। अभी अभी तक हमारे संविधान में चार बार डीलिमिटेशन कमीशन बैठा है, यानी कि हमारी चार बार Lok Sabha की सीटें चेंज हुई हैं। तो that is in the year 1952, 1963, 73 और 2002। सो ये चार बार जो है हमारा डीलिमिटेशन कमीशन बैठा है, 52, 62, 70। हाँ क्लियर हो गया आप लोगों को? तो ये आपको याद रखना है। So this is very very important point. Clear हो गया आप लोगों को जी? समझ आया? क्लियर हो गया आप लोगों को? नेक्स्ट पार्ट, अब जितनी भी सीटें हैं हमारी Lok Sabha की, जितनी भी सीटें हैं, तो Lok Sabha की सीटें हमने, अच्छा एक चीज बताओ, जब राज्यसभा की बात करी थी हमने, राज्यसभा की बात करी थी, तो राज्यसभा के अंदर जो एससी पॉपुलेशन है या एसटी पॉपुलेशन है, उसकी सीटें हमने कहा था कि वहां पे रिजर्व नहीं होती। लेकिन Lok Sabha के अंदर जो एससी और एसटी की जो सीटें होती हैं ये रिजर्व होती हैं। एससी और एसटी की पॉपुलेशन की जो सीटें होती हैं वो रिजर्व हैं, और वो कितनी रिजर्व हैं? एससी पॉपुलेशन की सीटें 84 हैं और एसटी पॉपुलेशन की 47 सीटें जो हैं आपकी रिजर्व करी गई हैं। So this is very very important point. Clear हो गया आप लोगों को? Yes, am I am I clear? Clear हो गया आप लोगों को? चलिए अब बात करते हैं Lok Sabha का कार्यकाल कितने साल होता है। सबको मैंने बताया था अभी, मतलब बातों बातों में बताया था कि Lok Sabha पांच साल के लिए चुनी जाती है, और यह भी बताया था पांच साल से पहले क्या कर सकते हैं हम, इसको डिसॉल्व कर सकते हैं। डिसॉल्व करने का मतलब भंग कर सकते हैं, और इसको डिसॉल्व करेगा कौन? राष्ट्रपति करेगा। पॉइंट समझ आया? अब राष्ट्रपति करेगा क्यों?
रीजन क्या है उसके पीछे? अगर प्रधानमंत्री और उनकी मंत्री परिषद के पास, प्रधानमंत्री और उनकी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के पास नो कॉन्फिडेंस मोशन पास हो जाता है उनके अगेंस्ट। ये नो कॉन्फिडेंस मोशन का मतलब क्या है कि ये अगर कह दें कि हमारे पास मेजोरिटी नहीं है, इनके अगेंस्ट जो है मेजोरिटी शो ना हो, मेजोरिटी का मतलब जितनी Lok Sabha की सीटें हैं उसमें मेजोरिटी पीपल इनके साथ नहीं है, तो ऑब्वियसली बात है इसको हम डिसॉल्व कर सकते हैं। प्रधानमंत्री अगेन राष्ट्रपति को बोलते हैं कि हाँ हमारे पास मेजोरिटी नहीं है तो आप भंग कर सकते हैं, तो राष्ट्रपति उस केस में भंग कर देते हैं। तो that means mid में ही इलेक्शन दोबारा से हो सकते हैं। So this is important one, clear. लेकिन Lok Sabha का कार्यकाल पांच साल से एक साल बढ़ाया जा सकता है, यानी कि छह साल भी हो सकता है, सिक्स इयर्स हो सकता है। ये एक साल जब भी बढ़ेगा हमेशा किस टाइम पे बढ़ेगा? जब हमारे देश में नेशनल इमरजेंसी देखने को मिले। अगर सपोज करो कि कार्यकाल जो है, कार्यकाल जो खत्म हो रहा है Lok Sabha का, वो नेशनल इमरजेंसी के जैसे कार्यकाल है पांच साल है, फॉर एग्जांपल मान के चलते हैं 2022 चल रहा है, फॉर एग्जांपल मान के चलते हैं कि ये उनका लास्ट टर्म है, बीजेपी अगर रनिंग गवर्नमेंट बैठी है हमारी तो उनका वो लास्ट ईयर है ये वाला, क्लियर मान के चलते हैं। अब बात करते हैं कि 2022 लास्ट है, अभी नेशनल इमरजेंसी लग जाए तो क्या होगा? नेशनल इमरजेंसी सबको पता है कि छह महीने के लिए लगती है, सबको पता है ये चीजें, छह महीने बाद छह महीने एक्सटेंड हो सकती है। लेकिन अगर ये प्रॉब्लम जो है सॉल्व ना हो इन छह महीनों में तो क्या होता है, राष्ट्रपति एक साल कार्यकाल बढ़ा देते हैं। ये हमारे संविधान में लिखा गया है और ये लिखा गया है फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 द्वारा कि इनका कार्यकाल जो है एक साल बढ़ जाएगा, यानी कि पांच से छह साल हो सकता है। क्लियर हो गया आप लोगों को। और हमारे देश में जो नेशनल इमरजेंसी लगी है, राष्ट्रीय आपातकालीन स्थिति लगी है, वो तीन बार लगी है, 1962, 71 और 75 पे। क्लियर। लेकिन जो Lok Sabha का कार्यकाल बढ़ा है वो सिर्फ और सिर्फ 1975 में बढ़ा था, that is at the time of Indira Gandhi ji. Clear. और इनका जो कार्यकाल है दो साल बढ़ा था, मतलब एक साल एक, एक साल दो, मतलब एक एक साल बढ़ा है। पॉइंट क्लियर हो गया। सो ये हमेशा आपकी, सॉरी, कौन सी अमेंडमेंट के द्वारा ऐड करी गई थी? फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 द्वारा ऐड करी गई थी। क्लियर हो गया आप लोगों को जी? क्लियर। चलिए, अब मैंने आपको एक चीज बताई थी, मैंने आपको एक चीज बताई थी क्या, कि आपके जो एरिया है, एक एमपी इस एरिया में रहता है तो वो कौन बनाता है? डिलिमिटेशन कमीशन बनाता है, ये हमने बात करी थी। अब बात ये है, इस टाइम की अगर मैं बात करता हूं तो हमारी जो पॉपुलेशन आपको बता दूं मैं, एक जब भी हमारी फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 हुई थी ना, ठीक है, इस, चलो छोड़ो इसको बात करते हैं, इसको बाद में बात करते हैं कि हम बात करते हैं कि एक एरिया का एमपी ये है। अब बात यह है, एक अमेंडमेंट हुई थी, that is eighty fourth अमेंडमेंट एक्ट 2001। इस अमेंडमेंट एक्ट के अकॉर्डिंग क्या बोला गया था कि अब जब भी Lok Sabha की सीटें बदलेंगी, Lok Sabha की सीटें बदलने का मतलब क्या है, दैट इज अभी 543 है, अब जब भी हमारा अगला सेंसस होगा 2026 की इन्होंने बात करी है, सेंसस जब भी हो 2026 में हमारी सीटें चेंज होंगी, यानी कि 2026 तक सीटें फ्रीज कर दी गई हैं, 543 ही रहेंगी। पॉइंट समझ आया आप लोगों को? फाइव, 543 रहेंगी 2026 तक। और ये वर्ड यूज किया गया है एटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 2001 द्वारा। 26 में जाके दोबारा से अगेन जब भी सेंसस होगा उसके बाद जो है 2026 के बाद जो है आपकी सीटें चेंज कर दी जाएंगी। यहां पे 543 से हो सकता है 600 बन जाएं, हो सकता है 550 बन जाएं, हो सकता है 580 बन जाएं, जब भी जो चेंजेस होंगे वो आपको पता लग जाएंगे। सो ये आपकी अमेंडमेंट थी एटी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट 2001। क्लियर हो गया आप लोगों को, समझ आया? नेक्स्ट पार्ट इज, अब बात करते हैं Lok Sabha का मेंबर बनना है। आप बन सकते हैं, मैं भी बन सकता हूं, कोई भी बन सकता है। Lok Sabha के मेंबर बनने के लिए जो क्वालिफिकेशंस होती हैं, यानी कि जिसे हम कहते हैं योग्यताएं, योग्यताएं जो चाहिए हमें, क्वालिफिकेशन चाहिए, वो क्या है? सारा कुछ सेम जो हम पहले से पढ़ते आ रहे हैं कि भारत का नागरिक, सिटीजन ऑफ इंडिया, ठीक है, 25 साल मिनिमम एज चाहिए, this is very very important, age के ऊपर पेपर में आता है। और अनसाउंड माइंड नहीं होना चाहिए। अनसाउंड माइंड का मतलब क्या है? पागलपन, ठीक है। बैंकरप्ट नहीं होना चाहिए, इंसॉल्वेंट नहीं होना चाहिए, दिवालिया कि बैंक के पैसे लेके मुकर गया हो, ये सब चीजें नहीं होनी चाहिए। तो ये सारी कंडीशन जो मैटर करती हैं ये आपकी क्वालिफिकेशन में मैटर करती हैं। पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को? Yes, clear. और जो आपकी qualification representation of people act, representation of people act 1951 में जो भी आपकी रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट में लिखी गई है क्वालिफिकेशन, वो भी आपके पास होनी चाहिए। अब बात यह है कि उसमें एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या लिखी गई है कि अगर जिस एरिया से, जिस एरिया से आपने चुनना है, मतलब जिस एरिया में आप इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, तो आपको इलेक्टोर होना चाहिए उसकी कॉन्स्टिट्यूएंसी में, मतलब आपका वोटर लिस्ट में नाम होना चाहिए। पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को जी। Must be registered as an elector for the some parliamentary constituency in India, मतलब किसी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंतर्गत जो है उसका नाम होना चाहिए। सीधी सी बात है, वो तो होगा ही होगा। क्लियर हो गया आप लोगों को? So this is very very important one. So ये आपकी पीपल एक्ट के अकॉर्डिंग भी बात करी गई है। So this is important one, clear. So guys यही तरीका है हमारे पढ़ाने का और यही तरीका हम अपने GA Live Batch के अंतर्गत पढ़ाएंगे प्रॉपर तरीके से चीजों को इंटरलेट करके, ताकि आपको एक पूरा होलसम एक टॉपिक क्लियर होता रहे। ठीक है, चलिए आगे बढ़-, बढ़ते हैं आगे। हमने क्वालिफिकेशन पढ़ ली, अब डिस्क्वालिफिकेशन हो सकती है।
बिल्कुल होंगी, अयोग्यताएं जिसे हम कहते हैं। डिस्क्वालिफिकेशन 102 आर्टिकल में लिखी गई है। अब एक चीज बताओ, जो ही इनकी योग्यताएं हैं अगर वो मैच ना करें तो वो क्या हो जाएंगी, डिस्क्वालिफिकेशन हो जाएंगी। अगर एज मैटर ना करे, भारत का नागरिक ना हो, इंसॉल्वेंट हो जाए, या फिर ऑफिस ऑफ प्रॉफिट हो उसके पास, मतलब एक एक गवर्नमेंट जगह, मतलब दो जगह के ऊपर अपॉइंट हो गवर्नमेंट के ऊपर, लेकिन दोनों जगह से सैलरी लेता हो, तो that is called office of profit. हमेशा आपको दो ऑफिस संभाले जा सकते हैं, तीन भी दे सकते हैं, लेकिन सैलरी आप एक ही ऑफिस से ले सकते हैं, ये हमारे संविधान में लिखा गया है। अगर आप दो जगह से सैलरी ले रहे हैं तो that is office of profit. अगर ये सारी चीजें जो हैं ये आपके अगेंस्ट आ रही हैं तो आप डिस्क्वालीफाई हो सकते हैं। क्लियर हो गया आप लोगों को? डिस्क्वालिफिकेशन दो तरीके की होती है, वो एक टॉपिक हम आगे फिर कभी डिस्कस करेंगे एंटी डिफेक्शन लॉ वाला, बट वो भी मैं आपको बता देता हूं। डिस्क्वालिफिकेशन होती है रिगार्डिंग क्वालिफिकेशन। पहले रिगार्डिंग क्वालिफिकेशन का मतलब क्या हो गया कि जो आपको मैंने योग्यताएं बताई थी अभी, अगर उसके अगेंस्ट हो, मतलब वो चीजें मैच नहीं कर रही आपकी, तो आपको डिस्क्वालीफाई किया जा सकता है। उस केस में डिस्क्वालीफाई यानी कि रिगार्डिंग क्वालिफिकेशन कौन करेगा, रिगार्डिंग क्वालिफिकेशन करेगा कौन, दैट इज राष्ट्रपति, president plus election commission of India. जाने के राष्ट्रपति किससे बात करेंगे हमारे, that was with the election commission, that is चुनाव आयोग के साथ बात करेंगे, और उसके बाद राष्ट्रपति उनको हटा देंगे। राष्ट्रपति हटाएंगे लेकिन कंसल्ट करेंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के साथ। So again this is very very important point, clear. अब बात करते हैं, एक होता है regarding regarding the defection. Defection ये हम एक टॉपिक लेंगे, एक एंटी डिफेक्शन लॉ का एक फुल फ्लैश टॉपिक लूंगा मैं, ठीक है, कभी भी लूंगा आपको बता दूंगा मैं। और रिगार्डिंग जो है मतलब क्वालिफिकेशन, तो आपको बता दिया, अगर कोई पर्सन, एक छोटी टर्म में बोलूंगा मैं क्योंकि एंटी डिफेक्शन लॉ बहुत बड़ा टॉपिक है, मतलब एक घंटे का खुद ही टॉपिक है एंटी डिफेक्शन लॉ, उसको मैं डिटेल में कभी और लूंगा, बट आपको बता देता हूं, अगर किसी बंदे ने एमपी बन गया, किसी पार्टी से जीत गया, ठीक है, मतलब एक्स पार्टी से जीत गया, जीत के Lok Sabha में आ गया, उसने अपनी पार्टी चेंज करके दूसरी पार्टी में जाके घुस गया और कहता कि मुझे आप, मैं आपके साथ जुड़ गया हूं, तो दैट इज कॉल्ड डिफेक्शन कहते हैं उसको। डिफेक्शन के बहुत सारे रीजंस हैं, बहुत सारे कारण हैं, बहुत सारे जो है आपके डेफिनेशंस हैं कि डिफेक्शन किसे कहते हैं। अगर पार्टी बदलता है कोई भी पर्सन, तो उस केस में speaker of the Lok Sabha, speaker of the Lok Sabha जो है उसको हटा देंगे, उसको डिस्क्वालीफाई कर देंगे। सो ये याद रखना। लेकिन मैं अगेन बात कर रहा हूं, मैंने एक आपको वेग टर्म बताई है, डिस्क्वालिफिकेशन रिगार्डिंग डिफेक्शन, एक बहुत बड़ा टॉपिक है, उसको डिटेल में हम डिस्कस करेंगे, बट अभी के लिए इतना समझ लीजिए कि अगर डिफेक्शन होगा तो हम इसमें स्पीकर ऑफ Lok Sabha उसको बदल सकते हैं, ये याद रखना। क्लियर? और बात करते हैं आगे। क्लियर हो गया आप लोगों को जी? अब मैंने आपको बताया कि 543 सीटें हैं, 543 सीट्स हैं।
ये तो आपको पता लग गया 543 सीटें हैं। अब ये है कि कुछ सीटें खाली भी छोड़ी जा सकती हैं। कैसे कैसे खाली रह सकती हैं? अगर किसी पर्सन ने डबल मेंबरशिप ले ली, डबल मेंबरशिप। अब डबल मेंबरशिप का मतलब क्या है? डबल मेंबरशिप का मतलब यह है कि वो Lok Sabha में भी जीता हुआ है, वो राज्यसभा से भी आपका चुना हुआ है। तो मतलब क्या होगा कि इसमें उस पर्सन को, उस एमपी को या तो राज्यसभा की सीट रखनी पड़ेगी या फिर Lok Sabha की सीट उसको रखनी पड़ेगी। तो एक तो केस ये हो सकता है, वो एक एमपी इलेक्ट भी हो सकता है, मतलब Lok Sabha का एमपी इलेक्शन जीत गया और वो ऑलरेडी एक एमएलए भी हो, एमएलए रहते रहते उसने एमपी का इलेक्शन लड़ दिया, तो ये कंडीशन भी हो सकती है। तो इस केस में भी उसको एक ही ऑप्ट करनी पड़ेगी, चाहे वो एमपी रहे चाहे वो एमएलए रहे। क्लियर हो गया आप लोगों को? और हम ये भी बात कर सकते हैं कि कोई एक सीटिंग सीटिंग मेंबर था ऑलरेडी, ऑलरेडी एक सीटिंग मेंबर था किसी भी सदन का, अगेन किसी भी सदन का लगा लो, तो उसने एक सीट पे तो ऑलरेडी बैठा था, उसने दूसरी जगह के ऊपर मतलब आई I mean mean, एक हाउस में बैठा था और फिर उसने इलेक्शन लड़, लड़ लिया। लाइक फॉर एग्जांपल वो एमएलए है, उसने एमपी का इलेक्शन लड़ लिया, तो दोनों ही जीत गया, मतलब एमएलए तो था ही था ही, और उसके बाद एमपी भी इलेक्शन भी जीत गया। जब वह एमपी का इलेक्शन जीत गया तो ऑटोमेटिकली उसकी जो सीट है एमएलए वाली उसको छोड़नी पड़ेगी, तभी तो उसने एमपी के लिए लड़ा था। और इस चीज को करने के लिए उसको सिर्फ और सिर्फ चौदह दिन का टाइम दिया जाता है कि चौदह दिन के अंदर अंदर जो है उसको डिसीजन लेना पड़ेगा कि उसने सीट कौन सी रखनी है, उसने Lok Sabha की सीट रखनी है, राज्यसभा की सीट रखनी है, उसने एमपी की सीट रखनी है, एमएलए की सीट रखनी है। तो इसमें डिसाइड करने के लिए उसको सिर्फ और सिर्फ चौदह दिन का टाइम मिलेगा, ये आपको याद रखना है। क्लियर हो गया आप लोगों को? अगर चौदह दिन के अंदर अंदर, अगर उस बंदे ने चौदह दिन के अंदर अंदर कोई डिसीजन नहीं लिया, उस पर्सन ने चौदह दिन के अंदर अंदर कोई डिसीजन नहीं लिया, तो that means उनकी दोनों सीटें क्या हो जाएंगी? खाली। मतलब ना वो एमएलए रहेगा ना वो एमपी रहेगा, तो दोनों सीटें उसकी खाली हो जाएंगी, तो ध्यान रखना। So this is very very important point. Clear हो गया आप लोगों को? सॉरी, uh, नहीं नहीं नहीं, ये नहीं होगा, मैं कुछ और बताना चाह रहा था, ये पॉइंट गलत हो गया। ये ये क्लियर है कि मतलब उसकी एक सीट चूज करनी पड़ेगी। फॉर एग्जांपल हम बात करते हैं ना, लाइक uh, मोदी जी के ऊपर बात कर सकते हैं, जो मैं पॉइंट बता रहा था। मोदी जी ने वाराणसी से इलेक्शन लड़ा था, ठीक है, और गुजरात से इलेक्शन लड़ा था, ये तो सबको पता है। अगर कोई एमपी, अगर कोई एमपी जो है वो दो जगह से लड़ ले, एक गुजरात से लड़ रहा है, एक वाराणसी से लड़ रहा है, पॉइंट समझ आया? एक गुजरात से लड़ रहा है, वाराणसी से, दोनों से ही जीत गए, प्रधानमंत्री दोनों से ही जीते थे। क्लियर? अब क्या होगा, अब क्या होगा, प्रधानमंत्री को, मोदी जी को, नॉट प्रधानमंत्री, उस टाइम पे प्रधानमंत्री नहीं थे, मोदी जी को क्या करना पड़ेगा, इनमें से एक सीट को चूज करना पड़ेगा कि वो वाराणसी की सीट रखें या गुजरात वाली सीट रखें। पॉइंट समझ आया? तो उन्होंने, अलग बात है कि वाराणसी चुनी थी, बट अदरवाइज उसको एक ही एक ही एमपी को एक ही सीट पे उसको बोलना पड़ेगा कि मैं यहां से एमपी बनूंगा, और दूसरी सीट जो होगी, फॉर एग्जांपल एमपी यहां से बन गए तो ये सीट क्या होगी, खाली, यानी कि गुजरात की सीट क्या होगी, खाली। फिर क्या होगा, गुजरात की सीट के ऊपर विद इन सिक्स मंथ के अंदर अंदर, छह महीने के अंदर अंदर इलेक्शन होंगे, और वो इलेक्शन जो होंगे वो होंगे बाय इलेक्शंस। और छह महीने के अंदर अंदर इलेक्शन होते हैं जिसे हम क्या कहते हैं, बाय इलेक्शन के नाम से जानते हैं। ध्यान रखिए, मैं दोबारा बता देता हूं आप लोगों को। आपको मैंने बता दिया, अगर कोई पर्सन जो है दो सीटों से लड़ रहा हो, सॉरी दो जगह से लड़ रहा हो, फॉर एग्जाम्पल अगर एमएलए है तो एमपी की सीट लड़ रहा हो, अगर वो राज्यसभा का मेंबर है Lok Sabha की सीट लड़ रहा हो, तो उन केसेस में उनको एक ही ऑप्ट करनी पड़ती है। चौदह दिन का उनके पास समय होता है कि कौन सी ऑप्ट करने वो बताना। फिर उसके बाद ये होता है कि अगर कोई पर्सन एमपी वो दो जगह से इलेक्शन लड़ रहा हो, जैसे मैंने मोदी जी की एग्जांपल लेके बोली थी, तो मोदी जी अगर चौदह दिन के अंदर अंदर ये चीज ना बताते कि मुझे कौन सी जगह से रहना है, तो दोनों सीटें इनकी खाली रह जाती। तो चौदह दिन के अंदर अंदर उन्होंने डिसाइड कर लिया कि मैं वाराणसी की सीट रखूंगा, तो गुजरात की सीट क्या रहेगी उनकी, खाली, जीती हुई थी। लेकिन अब ऐसे तो है नहीं एक ही बंदा दो जगह के ऊपर बैठ सकता हो, दो सीटों के ऊपर बैठ सकता हो, तो वो जगह खाली, उस उस जगह के ऊपर क्या होगा, बाई इलेक्शन छह महीने के अंदर अंदर एक इलेक्शन हो जाना चाहिए वहां पे। क्लियर हो गया आप लोगों को, समझ आया? क्लियर? <laughs> अरे यार तुम क्या बात करते हो, बेटर वन से लड़े, वहां से लड़े, वहां से लड़े, वो उनकी मर्जी होती है। जो भी एमपी लड़ रहा है, जो भी एमएलए लड़ रहा है, वो उसकी मर्जी होती है कि वो कौन सी सीट रखना चाहता है। बेटर उसको पता है, आपको नहीं पता उसके लिए बेटर क्या है। So this is very important point. Clear हो गया आप लोगों को? अब बात करते हैं, या फिर हमने बात करी थी सीट खाली कैसे रह सकती है, वो डबल मेंबरशिप का पॉइंट बता दिया मैंने Lok Sabha में। या फिर आप रिजाइन दे दो, अगर आपने रेजिग्नेशन दे दिया। अब रेजिग्नेशन देने का मतलब क्या है, अगर कोई मेंबर है, मेंबर कोई भी एमएलए सॉरी एमपी की बात करेंगे, Lok Sabha की बात कर रहे हैं तो एमपी की बात होगी, तो कोई एमपी कह रहा है कि मुझे नहीं सीट, मतलब मुझे रिजाइन देना है, वो रिजाइन दे गया चेयरमैन ऑफ Lok Sabha यानी कि स्पीकर को रिजाइन दे गया, तो रिजाइन हो गया तो मतलब सीट खाली रह गई। और अगर स्पीकर को लगे, अगर स्पीकर को लगे कि इस बंदे ने जो सीट छोड़ी है वो उसका वैलिड रीजन नहीं है, आपको सीट छोड़ने के, आप जीत गए, फिर आप सीट छोड़ने चले गए कि हाँ मैं तो रिजाइन देने जा रहा हूं, ठीक है, रिजाइन दे भी दिया, अगर स्पीकर को लगा कि जो आपने रीजन बताया है वो वैलिड नहीं है, वो रीजन वैलिड नहीं है, तो that means वो आपको सीट छोड़नी, मतलब आप सीट छोड़ ही नहीं सकते। That means अगर आप इलेक्शन लड़ रहे हैं ना तो सोच समझ के जाना है आपको। अगर जीत गए और अंदर चले गए जीत गए और अंदर चले गए तो अपनी मर्जी से, बिना मर्जी से नहीं निकल सकते जब तक चेयरमैन आपको नहीं कहता कि ठीक है कोई ना, आपने जो रीजन बताया वो वैलिड है। अगर वो कह दे कि ये वैलिड रीजन नहीं है तो आपको उसी सीट के ऊपर बैठना पड़ेगा। So this is very very important point. Clear हो गया आप लोगों को? यस। एक, एक बड़ा फनी सा एग्जांपल है, एक मतलब रिजाइन के बाद अगर आप एब्सेंट हो, आप Lok Sabha का मेंबर बन चुके हैं, ठीक है, आप एमपी बन चुके हैं, आप Lok Sabha गए नहीं, कितने दिनों तक? साठ दिनों तक। अगर कोई भी एमपी, कोई भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट लगातार साठ दिन तक, सिक्सटी डेज तक लगातार अगर वो हाउस में नहीं जाता तो इट मींस उसको अगेन उसकी सीट खाली हो जाती है वहां से। अब ये साठ दिन का मतलब पता क्या है? फॉर एग्जांपल कोई एमपी है, ठीक है, देखिए जैसे अटेंडेंस लगती है ना तो इनकी भी अटेंडेंस लगती है, नंबर वन टू थ्री फोर कि हाँ भाई नौ बजे आ रहे हैं, दस बजे आ रहे हैं, सब चीजें। अगर कोई एमपी फिफ्टी नाइन डे तक ना गया, फिफ्टी नाइन डे तक नहीं गया और सिक्सटीथ डे के ऊपर जाके वहां पे साइन कराया और उसने दिखा दिया कि मैं प्रेजेंट हूं सभा में, क्लियर, और उसने शो कर दिया मैं प्रेजेंट हूं, तो इसका मतलब ये नहीं है कि इसको रिजाइन, मतलब इसकी सीट खाली हो जाएगी। और सिक्सटी डे के बाद अगर लगातार फिर फिफ्टी नाइन डेज तक नहीं आया तो इसका मतलब ये नहीं है उसकी सीट खाली हो जाएगी। कि कहने का मतलब यह है कि लगातार अगर साठ दिन लगातार होने चाहिए, लगातार मतलब लगातार, क्लियर, साठ दिन अगर लगातार हो रहे हैं तब उसकी सीट खाली होगी, अदरवाइज उसकी सीट खाली नहीं होगी। सो ये याद रखना है, सिक्सटी डे लगातार होना चाहिए। So this is important one. Clear हो गया? सो आपको समझ आ गया आप लोगों को कि मैंने कैसे बताया कि सीट कैसे खाली रह सकती है किसी एमपी की डबल मेंबरशिप के कारण, वन। दूसरा जो है अगर आपने रिजाइन दे दिया हो, तीसरा अगर आप एब्सेंट हो गए हो, तो इन केसेस में सीट खाली छोड़ी जा सकती है। अब बात करते हैं शपथ की, ओथ और अफर्मेशन। अब एक चीज बताओ, जब भी आप शपथ लेते हो, जब भी आप गवर्नमेंट जॉब पे आप लोगोगे तो आपको शपथ, ऑब्वियसली बात है, ऑफिस में बात करी जाती है कि आप जिस सीट के ऊपर आप बैठे हैं उसकी जो है आ, मतलब जो आ, सीट की मर्यादा को, इस ऑफिस की मर्यादा को आपको बना के रखना है। तो जब भी Lok Sabha का एमपी बैठेगा वो उसके अंदर क्या होगा, उसके सामने क्या चीज होगी, संविधान। संविधान के अंतर्गत मतलब हमें संविधान के लिए प्रॉपर तरीके से जो रहना है, आ, मतलब उसके लिए आ, मतलब जवाबदेही रहना है, रिस्पॉन्सिबल रहना है। दूसरा, देश की यूनिटी और इंटीग्रिटी को बना के रखना है आप लोगों को, और सॉवरेनिटी को बना के रखना है, और जो भी आप ड्यूटी करने जा रहे हैं और आपको प्रॉपर तरीके से, अच्छे तरीके से उस ड्यूटी को करना है। तो यही इनकी शपथ होती है, यानी कि मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की। क्लियर? अब बात यह है, जितने भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं Lok Sabha के अंतर्गत, और उनकी उनकी शपथ कौन दिलाता है? राष्ट्रपति दिलाता है। तो ये याद रखना, प्रेसिडेंट। यस, समझ आया आप लोगों को?
जी, राष्ट्रपति के आगे जो है उनको शपथ दिलाई जाती है। अगर राष्ट्रपति एब्सेंट होंगे, अगर बाई चांस उस केस में राष्ट्रपति एब्सेंट हो तो राष्ट्रपति किसी पर्सन को अपॉइंट कर देंगे और उसके सामने आपको शपथ लेनी पड़ेगी। पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को? जी क्लियर हो गया आप लोगों को? चलें आगे बढ़े। सो, अब देखते हैं, थोड़ी सी हम स्लाइड्स देख लें ताकि आपका कोई पॉइंट छूट तो नहीं गया, जा देख लेते हैं। ये मैंने ऑलरेडी आपको पढ़ा दिया है, ये भी मैंने आपको पढ़ा दिया है, ये 61 अमेंडमेंट एक्ट, डिलिमिटेशन कमीशन, ये सीट्स की रिजर्वेशन 5 साल डिसॉल्व, ये सारी चीजें मैंने आपको डिस्कस कर दी हैं। ये आपका 84 अमेंडमेंट एक्ट हमने पढ़ लिया है, क्वालिफिकेशंस हमने पढ़ ली हैं इनकी, क्लियर। डिस्क्वालिफिकेशन के बारे में मैंने आपको बता दिया है, वैकेंसी, सीट की वैकेंसी कैसे रह सकती है, रेजिग्नेशन, एब्सेंट और डबल मेंबरशिप, और शपथ के बारे में बता दिया है कि शपथ जो होगी वो राष्ट्रपति के आगे होगी या राष्ट्रपति के द्वारा जो भी पर्सन अपॉइंट किया होगा वो। अगेन अगेन जो मैंने आपको बताया कि किन किन कारणों से मतलब आप सीट के ऊपर बैठ रहे हैं तो उनको वो शपथ लेनी पड़ेगी। सो ये सारी चीजें हमने बात कर ली है ये वाली, ठीक है। अब बात करते हैं presiding officer of the parliament के बारे में। अब एक चीज बताओ, जैसे कि मैंने आपको अभी बताया Lok Sabha का चेयरपर्सन कौन होता है, स्पीकर ऑफ द Lok Sabha. और अगेन राज्यसभा का कौन होता है आपको पता है, ex officio chairman, that is, that is vice president of India. तो हम बात कर रहे हैं Lok Sabha के बारे में, तो Lok Sabha के बारे में ही पढ़ेंगे, क्लियर। अब बात करते हैं प्रिसाइडिंग ऑफिसर के बारे में। थोड़ा सा मैं स्लाइड्स के ऊपर भी ध्यान दूंगा क्योंकि स्लाइड्स में कुछ इंफॉर्मेशन ऐसी है जो मैं लिख लिख नहीं सकता, सिर्फ आपको उसमें समझना है, पॉइंट समझना है, क्योंकि स्पीकर की जो आ, काम है ना वो आपको समझ आ जाएंगे, लेकिन मैं छोड़ना नहीं चाहता, एक भी पॉइंट छोड़ना नहीं चाहता, क्योंकि 15-20 पॉइंट है, आपको बोलने से समझ आ जाएंगे, लेकिन आप देख लेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। प्रिसाइडिंग ऑफिसर कौन है आपको पता है, that is speaker of Lok Sabha. ये तो आपको पता है कि प्रिसाइडिंग ऑफिसर कौन है हमारे Lok Sabha का, that is speaker of the Lok Sabha. अगर स्पीकर एब्सेंट होते हैं तो इनकी जगह के ऊपर कौन बैठते हैं, deputy speaker, deputy speaker of the Lok Sabha. तो that means speaker and deputy speaker के बारे में हमने डिस्कस कर लिया है, पॉइंट क्लियर हो गया। अगर दोनों ही एब्सेंट होंगे, अगर दोनों ही एब्सेंट होंगे, स्पीकर भी डिप्टी स्पीकर भी, तो एक आपका एक पैनल होता है जो कि स्पीकर द्वारा बनाया जाता है और उस पैनल में मेंबर को आपका चूज कर लिया जाएगा। अगर ये एब्सेंट है और ये एब्सेंट है और उस जगह के ऊपर उस पैनल से उस बंदे को बिठा दिया जाएगा कि हाँ आप एज ए स्पीकर वहां पे बैठ के अपना काम कर सकते हैं। क्लियर हो गया आप लोगों को, समझ आया आप लोगों को? तो ये याद रखना, ठीक है। अब बात करते हैं इनका इलेक्शन कैसे होता है, इनका इलेक्शन कैसे होता है स्पीकर ऑफ द Lok Sabha का। अब ध्यान से समझने वाला पॉइंट है ये आपका जी।
देखिए जी, इलेक्शन करने से पहले, यानी कि स्पीकर का इलेक्शन करने से पहले आपको मैं बता दूं, फॉर एग्जांपल ये Lok Sabha है, ठीक है, ये सामने क्या है हमारी Lok Sabha. अब पहले दिन आपने राष्ट्रपति के केस में पढ़ा था कि जो राष्ट्रपति होते हैं ना, तो उनको मिनिमम साल में दो बार, यानी कि दो मीटिंग में छह महीने का गैप नहीं होना चाहिए। और जब भी नई Lok Sabha आती है तो राष्ट्रपति हमेशा Lok Sabha में आते हैं उनको ग्रीट करने के लिए और प्रॉपर तरीके से सभा को चलाने के लिए। अब क्या होगा, जो राष्ट्रपति हैं फर्स्ट डे ही जब नई Lok Sabha आएगी, न्यू Lok Sabha आएगी, उनको ग्रीट करने चले जाएंगे कि हाँ उनको बधाई देंगे और उनको बताएंगे कि हाँ आपको ऐसे काम करना है, वैसे काम करना है, शपथ दिलाई जाएंगी, सब चीजें हो जाएंगी। तो राष्ट्रपति क्या करते हैं, न्यू Lok Sabha में एक पर्सन को अपॉइंट करते हैं, एक पर्सन को अपॉइंट करते हैं क्या, as a pro tem speaker. क्या अपॉइंट करते हैं, प्रो टर्म स्पीकर। अब आप कहेंगे कि सर हम तो बात कर रहे थे स्पीकर की, ये प्रो टर्म स्पीकर क्या, हाँ, क्या मतलब है इसका, तो what is the meaning of pro tem speaker? अब ध्यान से समझिए, मैंने आपको बोला ये नई Lok Sabha है, नई Lok Sabha में सपोज मैं प्रेसिडेंट हूं, ठीक है, तो मैं इस सभा में आया तो मैं कहूंगा इनमें से आपको एक पर्सन को किसी को मैंने अपॉइंट कर लिया, ये प्रोटर्म स्पीकर है। ये प्रोटर्म स्पीकर को मैंने कैसे चुना, मतलब इसी पर्सन को मैंने चुना या उसी पर्सन को मैंने चुना, ये रीजन कैसे, हाँ किसको चुन सकता हूं मैं, तो इसको ये होता है सीनियॉरिटी के बेसिस के ऊपर। अब ये सीनियॉरिटी का मतलब ये नहीं है age, age is not the seniority here. यहां पे क्या होता है, सीनियॉरिटी का मतलब ये है जिसने नंबर ऑफ इलेक्शंस ज्यादा जीते हो, जिसने नंबर ऑफ इलेक्शंस ज्यादा जीते हो Lok Sabha के अंतर्गत, वो आपका क्या है, सीनियर मेंबर है। यहां पे एज 70 साल का बैठा हो, 80 साल का बैठा हो एमपी कोई भी, वो, वो नहीं चुना जाएगा। हां, अगर उसने इलेक्शन इतनी बार जीत लिए हो, मतलब कोई बैठा हो 2 साल दो बार जीते हो किसी ने, किसी ने 3 बार जीता होगा, किसी ने 4 बार जीता होगा, तो उस पर्सन को क्या अपॉइंट कर दिया जाएगा, प्रो टर्म स्पीकर अपॉइंट कर दिया जाएगा। पॉइंट समझ आया आप लोगों को? समझ आया आप लोगों को प्रो टर्म स्पीकर का मतलब क्लियर है? <clears throat> समझ आ रहा है तुम्हें? ठीक है, प्रो टर्म स्पीकर अपॉइंट कर दिया उसको हमने कि हाँ भाई ठीक है भाई प्रो टर्म स्पीकर आ गया। और इस प्रो टर्म स्पीकर को अपॉइंट कौन करते हैं?
That is president. कौन? राष्ट्रपति। राष्ट्रपति इसको अपॉइंट करते हैं किसको? प्रोटर्म स्पीकर को, कि हाँ चलो बैठो और अपना सदन चलाओ। अब क्या होगा, प्रोटर्म स्पीकर, अब अब राष्ट्रपति, मैं मतलब राष्ट्रपति था, मैं चला गया, अब मेरा रोल क्या है प्रोटर्म स्पीकर का? मतलब इस, इस वर्ड को समझिए, स्पीकर की टर्म से पहले, प्रो मतलब पहले, टर्म मतलब समय और स्पीकर का मतलब स्पीकर। स्पीकर की टर्म से पहले किसी बंदे को और अपॉइंट कर दिया, अब मैं क्या बन गया हूं? प्रोटर्म स्पीकर। अब मेरा काम क्या है इस क्लास में, काम क्या होगा भाई? कोई बोल तो नहीं रहा, कोई सब ढंग से काम कर रहे हैं, सब अच्छे से काम कर रहे हैं, ये काम होगा मेरा। मतलब डेकोरम मेंटेन करना, प्रॉपर तरीके से रूल्स प्रोसीजर जो भी आपके संविधान के हैं, जो हमारे रूल बुक में लिखे गए हैं Lok Sabha की, उसको प्रॉपर तरीके से फॉलो करवाना। क्लियर हो गया? लेकिन राष्ट्रपति तो चले गए, अब मैं बैठा हूं यहां पे, और मतलब सबको शपथ दिला देंगे, सबको शपथ दिला देंगे कि हाँ सबको शपथ दिला दी है उसी उसी दिन ही। लेकिन सीन यहां पे ये हो जाएगा, यहां पे सीन ये हो जाएगा कि पीछे से राष्ट्रपति कहेंगे ठीक है अब स्पीकर चुन लो, मैं प्रोटम स्पीकर हूं, ध्यान से समझना, मैं क्या हूं? Pro tem speaker. अब पीछे से होगा इलेक्शन ऑफ स्पीकर, वो विद इन द सभा में ही होने लग जाएंगे। तो उस केस में प्रोटम स्पीकर स्पीकर के इलेक्शन लड़ सकता है? बिल्कुल लड़ सकता है। ध्यान से समझना मैंने क्या बोला है कि मैं प्रोटम स्पीकर हूं और उसके पीछे से जब सारे लोगों को शपथ दिला दी गई तो स्पीकर को तो बिठाना जरूरी है, तो स्पीकर के इलेक्शन होने स्टार्ट हो जाते हैं और स्पीकर की जहां पे मेजोरिटी आ जाएगी उसको अपॉइंट कर दिया जाएगा। लेकिन मैं as a pro tem speaker election लड़ सकता हूं, बिल्कुल लड़ सकता हूं। एक प्रोटम स्पीकर स्पीकर बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है, ऑब्वियसली बात है, अगर उसकी सीटें उसके पास वोटें ज्यादा आ गई तो वो as a pro tem speaker speaker भी बन जाएगा। ध्यान से, थोड़ा सा ध्यान से समझ के चलो कि मैं बात क्या कर रहा हूं। पॉइंट समझ आया आप लोगों को कि मैं बात क्या कर रहा हूं? प्रोटम स्पीकर स्पीकर भी बन सकता है। प्रोटम स्पीकर जब सीट के ऊपर बैठा है तो स्पीकर के इलेक्शन भी आपके प्रॉपर तरीके से हो रहे हैं पीछे से। अब जहां पे ज्यादा वोटें आएंगी उसको बैठ जाएगा स्पीकर। हाँ, अगेन स्पीकर कोई और चुना गया तो मैं अपनी सीट से हट जाऊंगा और एक जगह, इस जगह के ऊपर कौन आ जाएगा? स्पीकर बैठ जाएगा आके, तो वो अपना कार्यकाल, अपना काम जो है प्रॉपर तरीके से वैसे ही करवाएगा। पॉइंट समझ आया आप लोगों को? समझ आया तुम्हें? हैं? समझ आ गया? ओ यार समझ आ गया? हाँ ना तो कुछ तो बोला करो कि हाँ समझ आ गया आप लोगों को या नहीं समझ आया। जो मैंने इतनी बक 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 करी है कि हाँ प्रोटम स्पीकर और स्पीकर का कॉन्सेप्ट आपको समझाया है कि क्या मतलब है इस चीज का, आपको समझ आया? समझ आ गया? <laughs> बढ़िया।
हाँ बिल्कुल, यस यस सर, जी सर, यस सर, गुड। यार बोला करो थोड़ा बहुत, मेरे को पता लगता रहे कि हाँ जो मैं बोल रहा हूं उसको समझ भी आ रहा है आप लोगों को। हाँ हाँ, ये प्रोटम स्पीकर और स्पीकर बहुत वो आपको वो करते हैं, मतलब दुखी करेंगे, समझना बहुत जरूरी है। समझ आया आप लोगों को? चलिए अब चलते हैं। अब आपको प्रोटम स्पीकर बता दिया, स्पीकर बता दिया कि क्या होता है, क्या होता है, क्या होता है, ठीक है। अब थोड़े से पॉइंट्स रीड आउट करते हैं क्योंकि मैंने स्लाइड्स पे लिखे हुए हैं और उन रीड आउट पॉइंट्स के अंदर भी बहुत सारे पॉइंट्स निकलेंगे, लेकिन एक एक पॉइंट को पढ़ेंगे और फिर उसका मतलब समझेंगे कि क्या है। चलिए जी, अच्छा उसको आगे बढ़ने से पहले आपको मैं बता दूं, आप मेरा एक पेड कोर्स आता है टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स, जिससे आप इसके एमसीक्यूज वगैरह अटेम्प्ट कर सकते हैं पार्लियामेंट के, Lok Sabha के, और ये जो है हमारी study iq ऐप और वेबसाइट के ऊपर आपको मिल जाएगा, वो सर्च कर लेना टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स, ठीक है। चलिए जी, स्पीकर मैंने आपको बता दिया, स्पीकर का कॉन्सेप्ट मैंने आपको बता दिया। स्पीकर जो चुना जाएगा, जितने भी मेंबर्स ऑफ the Lok Sabha बैठे होंगे उसी में से चुना जाएगा, क्लियर। और जैसे ही पहली सीटिंग खत्म होगी, अगेन जैसे ही राष्ट्रपति आएंगे उनमें से अगेन आपका क्या कर दे कर दिया जाएगा, वहां से स्पीकर उठा लिया जाएगा, मतलब प्रोटम स्पीकर बनाया जाएगा, फिर उसके बाद स्पीकर के इलेक्शन हो जाएंगे पीछे से। अब बात यह है, जो स्पीकर के इलेक्शन की डेट होती है ना कि हाँ इस दिन हमारे इलेक्शन होंगे, वो डेट डिसाइड कौन करता है? राष्ट्रपति। पॉइंट समझ आया? राष्ट्रपति जो है आपके डेट डिसाइड करते हैं किस दिन आपके स्पीकर के इलेक्शन होंगे, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट था। अब स्पीकर का जो ऑफिस होता है ये हमेशा, वैसे तो आपको पता है जब तक Lok Sabha रहेगी स्पीकर रहेंगे, ध्यान से समझना, जब तक Lok Sabha रहेगी तब तक स्पीकर रहेंगे। मैंने वर्ड ध्यान से समझो, मैंने क्या बोला, जब तक Lok Sabha रहेगी स्पीकर रहेंगे। अब ध्यान से समझना, एक पॉइंट बताता हूं, आप कंफ्यूज मैं आपको करता हूं कैसे। Lok Sabha, ये क्वेश्चन है और आंसर बताना आप मुझे। Lok Sabha डिसॉल्व हो जाएगी, क्लियर? Lok Sabha डिसॉल्व हो जाती है, अब स्पीकर रहेंगे या नहीं रहेंगे? स्पीकर रहेंगे, मतलब स्पीकर, मतलब हिंदी में लिखूंगा ताकि फटाफट लिखा जाए, स्पीकर रहेंगे, ठीक है, कब तक? जब तक न्यू गवर्नमेंट नहीं आ जाती। स्पीकर रहेंगे जब तक न्यू Lok Sabha नहीं आ जाती। तीसरा, जब तक न्यू गवर्नमेंट नहीं आ जाती तब तक रहेंगे और न्यू Lok Sabha नहीं आ जाती। चौथा ऑप्शन है that is none of these, ये ऐसा कोई भी पॉइंट नहीं है। That means Lok Sabha dissolve हो गई है और नए स्पीकर आने वाले हैं, मतलब स्पीकर अपनी सीट के ऊपर कब तक रहेंगे? इसमें फटाफट आंसर बताओ, ये स्पीकर कब तक सीट पे रहेंगे? जब तक न्यू गवर्नमेंट नहीं आ जाती, जब न्यू Lok Sabha नहीं आ जाती, जब न्यू गवर्नमेंट न्यू Lok Sabha दोनों नहीं आ जाते, या फिर इनमें से कोई भी पॉइंट नहीं है। मैंने आपको अभी बताया था स्पीकर ऑफ द Lok Sabha कब तक रहेंगे? जब तक Lok Sabha है।
दैट मींस अगर Lok Sabha डिसॉल्व हो जाती है, ये स्पीकर तब तक नहीं, तब तक सीट के ऊपर रहे, बैठे रहेंगे जब तक नई Lok Sabha नहीं आती। मैंने आपको क्या बोला कि ये अगर डिसॉल्व भी हो जाती है, स्पीकर अपनी सीट के ऊपर बैठे रहेंगे। जब भी कोई सीट के ऊपर कोई पर्सन बैठा होता है ना, वो तब तक बैठा रहता है जब तक नया उसके पोजीशन के ऊपर नहीं आ जाता। तो that means जब नई Lok Sabha आएगी तभी तो स्पीकर चूज, चूज करेंगे हम। ये स्पीकर तब तक बैठे रहेंगे जब तक हमारी न्यू Lok Sabha नहीं आती। ये ध्यान रखने वाला पॉइंट है, गड़बड़ करेगा एग्जामिनर। मैंने आपको बताया था कि पॉलिटी लगती बहुत इजी है, पॉलिटी लगती बहुत इजी है, अरे वाह अरे वाह ऐसे होता है ऐसे होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। एक एक पॉइंट के ऊपर खेल आता है। मैंने यहां पे वर्ड डाल दिया न्यू गवर्नमेंट और आपने ऑप्शन कर दिए वन। मैंने डाल दिया न्यू Lok Sabha और न्यू गवर्नमेंट, आपने डाल दिया सी आंसर, की आंसर सी बनेगा। नहीं, आंसर बनेगा बी। जब तक नई Lok Sabha नहीं आती तब तक आपके स्पीकर उसी सीट के ऊपर रहेंगे। यह ध्यान रखने वाला पॉइंट था, समझ आया? अब चलिए जी, मैंने आपको यह बता दिया। और देखिए अगेन मैंने आपको बताया था कि जब तक स्पीकर की सीट खाली है प्रोटम स्पीकर बैठेगा, मतलब सॉरी पहले प्रोटम स्पीकर बैठेगा फिर स्पीकर आ जाएगा। अगर उसकी सीट खाली हो जाए तो डिप्टी स्पीकर बिठा देंगे, डिप्टी स्पीकर भी नहीं है तो एक पैनल होता है उसमें से बिठा देंगे। तो ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर होना चाहिए। पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को? अब देखिए जी यहां पे, और देखिए उसकी सीट खाली करने के बहुत सारे रीजन हो सकते हैं। या तो वो कह रहा है कि मुझे नहीं बैठना, या तो वो <laughs> हाँ, या तो वो रिजाइन दे दे, या तो वो रिजाइन दे दे, डिप्टी स्पीकर को रिजाइन देके चला जाए, या फिर कह दे कि, या फिर उसको हटा दिया जाए, स्पीकर को हटा दिया जाए। अब स्पीकर को हटाने के लिए प्रोसेस क्या है? Lok Sabha से हटाया जाएगा स्पीकर को भी, चौदह दिन का टाइम दिया जाएगा कि हाँ हम आपको हटाने जा रहे हैं, लेकिन ध्यान रखना इसको लोग आपको हटाया जाएगा एब्सोल्यूट मेजोरिटी द्वारा। अब एब्सोल्यूट मेजोरिटी का मतलब पता क्या होता है? जितनी सदन के लोग हैं, जितनी सीटों के ऊपर लोग बैठे हैं उसकी मेजोरिटी, ना कि वो मेजोरिटी कि कितने प्रेजेंट है और कितने वोट कर रहे हैं, नहीं। दैट मींस अगर 543 सीटें हैं, 543 सीट्स है ना, तो इसका मतलब इसके 50% प्लस वन, कहने का मतलब जितनी सीटें हैं उसका 50% plus one, that is called absolute majority, उसके द्वारा इसको हटाया जा सकता है। अगर स्पीकर को हटाने का प्रोसेस चल रहा हो या हटा दिया जाए तो इनकी सीट खाली रह सकती है। क्लियर हो गया आप लोगों को? ये मैंने आपको बता दिया है पॉइंट। क्लियर हो गया आप लोगों को जी? अब एक चीज बताओ, अब सपोज करो स्पीकर का जो पॉइंट होता है, ध्यान से समझना, आपको एक पॉइंट बताने वाला हूं ताकि आपको अगले अगले वाले पॉइंट सारे समझ आ जाए। स्पीकर मैं हूं, ठीक है, स्पीकर मैं हूं। अब यहां पे हम स्पीकर की बात कर रहे हैं। अब कोई मतलब वोट चल रही है, ए बी कोई भी पर्सन इसको वोट करना है, इसको वोट करना है, सब वोटें चल रही हैं वहां पे। अब इस केस में क्या होगा, अब मतलब वोट करी किसी इश्यू के ऊपर हमने वोट करी, जो वोटें हैं, सपोज करो कि 200 लोगों ने वोटें करी, 200 में से 100 ने यस कह दिया, 100 ने कर दिया नो। पॉइंट समझ आया? जाने की इक्वालिटी ऑफ वोट्स हो गई। क्या हो गया? इक्वालिटी ऑफ वोट्स। 100 ने हां कर दिया, 100 ने ना कर दिया। जो स्पीकर है ना, वो कभी भी कभी भी पहले वोट नहीं करता। स्पीकर हमेशा वोट करता है जब इक्वालिटी ऑफ वोट्स हो जाए। इक्वालिटी ऑफ वोट्स आपको मैंने बता दिया, 100 ने यस बोल दिया, 100 ने नो बोल दिया, तो this is called equality of votes. Clear? इस केस में जब वोट्स इक्वल हो जाते हैं ना, जब वोट्स इक्वल हो जाते हैं तब स्पीकर आपके उस इक्वालिटी को तोड़ते हैं और उनकी वोट को क्या कहते हैं? कास्टिंग वोट कहते हैं। उनकी वोट को क्या कहते हैं? Casting vote. क्लियर? या फिर हम इसको कह देते हैं डिसीजिव वोट। डिसीजिव वोट का मतलब भाई डिसीजन देने वाली वोट है ये, कि हाँ अब डिसीजन अब होगा कि कहां पे कौन सी चीज रहने वाली है। समझ आया आप लोगों को? इंपॉर्टेंट। अब एक चीज बताओ, जैसे मैंने आपको बताया था कि हम स्पीकर को हटाने जा रहे हैं, स्पीकर को हम हटाने जा रहे हैं, क्योंकि हम हटाने की बात कर रहे थे ना। स्पीकर को जब हटाया जाएगा, मैं हूं स्पीकर, तो मतलब मैं अब आ जाऊंगा इस साइड पे, तो यहां पे कौन बैठ जाएगा? इस सीट की जगह के ऊपर कौन बैठ जाएगा? डिप्टी स्पीकर। क्योंकि मैंने आपको बताया था अगर स्पीकर एब्सेंट है तो deputy speaker will act as a speaker. तो यहां पे deputy speaker as a speaker काम करेगा, मैं बैठूंगा यहां पे क्योंकि मुझे हटाने की बात कर रही है, ठीक है ना। तो इस केस में मैं वोट पहले कर सकता हूं क्योंकि मुझे हटाने की बात कर रहे हैं, तो मैं कास्टिंग वोट नहीं करूंगा, तो मैं पहली बार में ही वोट करूंगा, क्योंकि मैं एज ए नॉर्मल पर्सन बैठ गया हूं, मैं एक नॉर्मल एमपी की तरह हो गया हूं, क्योंकि अब तो स्पीकर कौन बैठा है? डिप्टी स्पीकर वो कर रहा है as a act as a speaker काम कर रहा है। ये ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। समझ आया आप लोगों को? समझ आया आप लोगों को? तो यही बात कर रहे हैं कि वो जो है सीट के ऊपर अगर बैठा नहीं है तो उस केस में वोट नहीं कर सकता वो, मतलब जब सीट के ऊपर नहीं है तो वो एज ए एमपी वोट करेगा, पहले इंस्टांस में वोट करेगा। जो मैंने आपको बता दिया, ये भी आपको बता दिया, जब तक नई Lok Sabha नहीं आती तब तक स्पीकर स्पीकर बैठा रहेगा। ये सारे कॉन्टेक्स्ट, सारे पॉइंट्स मैंने आपको ए टू जेड क्लियर कर दिए हैं, ये ध्यान रखना। अब this is very important functions, very very important points, ये आपको थोड़ा सा ध्यान से समझना है। हम इस पॉइंट्स को एक एक पॉइंट्स को रीड करेंगे और इस एक एक वर्ड का मतलब मैं आपको समझाऊंगा। ध्यान से समझना, ये मत समझना कि सर आप तो रीड कर रहे हैं, क्योंकि इसमें 15 पॉइंट है और 15 के 15 पॉइंट आपको पता होने चाहिए, मतलब पता होने चाहिए, क्योंकि ठीक है मेंस में अगर आप आंसर राइटिंग वगैरह करते हैं कहीं ना कहीं काम आ जाएंगे, लेकिन मतलब आपको सबके पता होने चाहिए। नंबर 1, द स्पीकर, ये क्या हो गया? मैंने आपको हमेशा बोला है ना कि जब भी हमारा कुछ अच्छा चल रहा होता है तो कुछ ना कुछ गड़बड़ होती है। <laughs> ठीक है, तो ये गड़बड़ ऐसे होती है जब हमारा एक रिदम बना हो, क्लास बैठी हो और क्लास में कम से कम जो है हजार, दो हजार, तीन हजार बच्चे लाइव बैठे हो। ठीक है, ऑलरेडी यहाँ पे लाइव कम दिख रहे हैं ना, बट मेरे को पीछे से दिख रहे हैं। ऑलरेडी 7691 स्टूडेंट बैठे हुए हैं जो मुझे पीछे से नजर आ रहे हैं कि इतने बच्चे ऑलरेडी देख रहे हैं। चलो कोई बात नहीं, अब चलते हैं इसकी तरफ। Speaker is the head of the Lok Sabha and its representative. अब ध्यान से समझिए, इन वर्ड्स का मतलब समझना है आपको कि स्पीकर जो है हेड है Lok Sabha का। पॉइंट समझ आया? Head of the Lok Sabha and its representative, मतलब रिप्रेजेंटेटिव का मतलब यहां पे क्या आ गया, जो एमपी है उनका भी हेड कौन है, दैट इज आपका, दैट इज स्पीकर है। Speaker is the guardian of the power and privileges of the, he is the guardian of powers and privileges of the members, the house as a whole and its committees. कहने का मतलब क्या है, जो भी Lok Sabha के अंदर कमेटीज बनेंगी, जो भी Lok Sabha के अंदर एमपी बैठे हैं, उनकी पावर्स हैं, उनको गार्जियन मतलब उनका कस्टडियन, उनका कस्टडियन मतलब उनकी देखरेख करेगा कौन, स्पीकर। अगर उनमें कुछ भी गड़बड़ होती है तो स्पीकर उसमें इंटरफेयर करेगा, स्पीकर उसमें आपको बचाएगा, आपको हेल्प करेगा, मतलब अंदर जो Lok Sabha के अंदर लोग बैठे हैं। पॉइंट क्लियर। तीसरा पॉइंट देखिए, he is the principal spokesman of the house and his decision in all the parliamentary matter is final. This is very very important. Lok Sabha के अंदर जो स्पोक्समैन है, प्रिंसिपल स्पोक्समैन, मतलब ऑब्वियसली बात है जो सामने बैठा होता है वही तो स्पोक्समैन होता है ना। तो अगर मैं क्लास में बैठा हूं तो आप ही तो चुप बैठे हैं, मैं बोल रहा हूं अकेला, तो दैट मींस प्रिंसिपल स्पोक्समैन क्या हो गया इस क्लास का, इस सदन का, मैं मैं कौन हूं, स्पीकर, क्योंकि सामने बैठा हूं। क्लियर हो गया। तो ये कौन है, प्रिंसिपल स्पोक्समैन है हाउस का। जो भी इसने बोल दिया वो फाइनल है। मैंने कह दिया कि अभी क्लास बंद तो अभी क्लास बंद, आप कुछ नहीं कर सकते। मैं कहूंगा अभी मैं एक घंटा क्लास लूंगा तो मैं लूंगा, आप कुछ नहीं कह सकते। आप चाहे यस करो चाहे आप नो करो, आप चिल्लाओ, जैसे पार्लियामेंट में थप्पे मार मार के चिल्लाते हैं ना, कुछ मर्जी करो, जब तक मैं नहीं कहता तब तक कुछ नहीं होने वाला। जब मैंने कह दिया तब सब कुछ हो जाएगा। तो दैट मीन्स अगेन Lok Sabha की पावर, Lok Sabha के स्पीकर की ये पावर होती है। Clear. Next question, next point, मतलब He maintains order and the decorum in the house for conducting its business and regulating its proceeding. Decorum का मतलब क्या है? शांत बैठो, तरीके से बैठो। अगर कोई ज्यादा चिल्लाएगा मैं उसको सदन से भी बाहर निकाल सकता हूं, उनको उस क्लास से भी बाहर निकाल सकता हूं। अगर आप में से कुछ भी कोई भी बच्चा फालतू लिखेगा मैं उसको ब्लॉक भी करवा सकता हूं। तो दैट मीन्स मैं कौन हूं? मैं I am the speaker here, I am the teacher here. तो वहां पे वो कौन कौन कर, वहां पे वो कौन काम कर रहा है? Speaker of the Lok Sabha कर रहा है कि हाँ इस क्लास की मर्यादा को, इस हाउस की मर्यादा को बना के रखना है, प्रॉपर तरीके से काम करना है। ऑर्डर्स जो भी आप फॉलो करेंगे, जो भी मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूं, जो चीजें आपको कह रहा हूं वो आपको फॉलो करनी पड़ेगी। सो ये सारे काम किसके हैं? स्पीकर के। He adjourns the house of और suspend the meeting in the absence of a quorum. Quorum word का मतलब क्या होता है? पहले तो कोरम वर्ड का मतलब ये है कि हमारे टोटल मेंबर कितने हैं, 543 मेंबर्स हैं। और कोरम वर्ड का मतलब होता है वन टेंथ, मतलब एक दसवां, वन टेंथ हाउस के लोग प्रेजेंट होने चाहिए। कहने का मतलब अगर इस Lok Sabha को चलाना है ना तो मिनिमम आपके पास 55 मेंबर की 55 मेंबर होने चाहिए। अगर 55 मेंबर नहीं है तो ये सदन नहीं चलेगा। पॉइंट समझ आया? और इस केस में जो स्पीकर है इस सदन को सस्पेंड कर सकता है, अर्जन कर सकता है। अर्जन करने का मतलब क्या है? फॉर एग्जाम्पल मैं क्लास चला रहा हूं, क्लास चल रही है, मैंने कहा पांच मिनट रुको, पांच मिनट रुक के मैं पानी पुनी पी के आया, तो that means वो पांच मिनट के लिए स्थगित करी थी ना मैंने क्लास, कुछ नहीं चल रहा था, सिर्फ बोर्ड दिख रहा था, तो आपको सीट खाली दिखेगी स्पीकर की या कुछ भी है, एक दिन के लिए भी हो सकता है, एक घंटे के लिए भी हो सकता है, पांच घंटे के लिए भी हो सकता है, पांच दिन के लिए भी हो सकता है। तो that means ये ये स्पीकर चाहेगा कि इस चीज को मैंने कितने टाइम के लिए अर्जन करना है, कितने टाइम के लिए रोकना है। पॉइंट समझ आया? तो ये स्पीकर की पावर होती है। क्लियर? एडजर्नमेंट, एडजर्न का मतलब यही होता है किसी चीज को स्थगित करना। अब मैंने कोरम मैंने आपको बता दिया one tenth of the house के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, मैंने आपको बताया था कि स्पीकर वोट कब करता है, जब इक्वालिटी हो जाए कास्टिंग वोट करता है। क्लियर? लेकिन जब उसको हटाने की बात आती है, अगर उस केस में वोट करनी पड़े उसको, तो पहले इंस्टेंस में वोट करता है। और जब इक्वालिटी ऑफ वोट्स हो जाती है तो स्पीकर कौन सी वोट करता है, that is called casting vote करता है। ये हमने बात कर ली है। नेक्स्ट पॉइंट, ज्वाइंट सिटिंग के अंदर, हाँ अब क्वेश्चन ये है, पहले तो इसको समझाते हैं आप लोगों को। देखिए ज्वाइंट सिटिंग का मतलब क्या होता है, ज्वाइंट सिटिंग वर्ड का मतलब क्या होता है, संयुक्त अधिवेशन जिसे हम कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक बिल है, एक बिल का मतलब क्या होता है, प्रपोजल। मैंने बोला ऐसे कर लो, ठीक है, ऐसे कर लो, तो कर लिया। अब उसके ऊपर आपने डिस्कशन स्टार्ट कर दी, ऐसे नहीं होगा, ऐसे होगा, ऐसे नहीं होगा, ऐसे होगा, सौ तरीके की बातें चल रही हैं। अगर इस बिल के ऊपर, प्रपोजल के ऊपर आपकी जो है डिस्कशन, डिस्कशन चलनी स्टार्ट हो गई, क्लियर, तो उस चीज को हम क्या कहते हैं, मोशन कहते हैं। पॉइंट समझ आया? अब बात यह है, लोक फॉर एग्जांपल Lok Sabha में वो बिल था, उसने कुछ हां करके यस करके कहां पे भेज दिया, राज्यसभा के पास। राज्यसभा ने बोला नहीं नहीं नहीं, बदलाव करो, चेंज करो, चेंज करो, तो चेंज होके Lok Sabha के पास फिर जाएगा। Lok Sabha ने राज्यसभा की बातें नहीं मानी, फिर चेंज कर दिया, गया इधर, फिर राज्यसभा ने नहीं बातें मानी, मतलब ये ऐसे ऐसे चलता चला जाएगा। पॉइंट समझ आया? कितने टाइम तक? मैक्सिमम छह महीने तक। छह महीने तक ये बिल इधर उधर इधर उधर घूम सकता है। छह महीने के बाद ये बिल क्या हो जाएगा, डेडलॉक।
ये बिल क्या हो गया? डेडलॉक्ड। डेडलॉक्ड का मतलब खत्म। लेकिन राष्ट्रपति तो बैठे हैं ना कि भाई ये तुम खेल क्या खेल रहे हो, ये कि कभी इधर कर देते हो कभी उधर कर देते हो। राष्ट्रपति को लगे कि ये बिल आना चाहिए, this bill is very important, तो राष्ट्रपति क्या करते हैं? समन। समन का मतलब पता क्या होता है? समन का मतलब होता है बुलाना, बुलाएंगे राष्ट्रपति। और इस समन के अंतर्गत राष्ट्रपति ने बुला लिया, फिर Lok Sabha और राज्यसभा दोनों इकट्ठे बैठेंगे, तो उस चीज को हम क्या कहते हैं? ज्वाइंट सीटिंग। आर्टिकल 108 में लिखा गया है। और इस ज्वाइंट सीटिंग के अंदर जो चेयरमैन होंगे, इस ज्वाइंट सीटिंग के अंदर जो चेयरमैन होंगे वो कौन होंगे? Lok Sabha के स्पीकर। Lok Sabha स्पीकर इस केस में चेयरपर्सन बनेंगे। अगर Lok Sabha स्पीकर एब्सेंट हैं तो उस केस में कौन बैठेगा? Deputy speaker of the Lok Sabha as a chairperson बैठेंगे यहां। सो ये याद रखना। सो यही पॉइंट यहां पे बात करी गई है। तो ज्वाइंट सीटिंग के अंदर चेयरपर्सन कौन बैठेंगे? दैट इज आपके speaker of the Lok Sabha. Again वो कॉन्सेप्ट डेडलॉक वगैरह मैंने आपको बता दिया। ये एक सीक्रेट सीटिंग भी बुला सकता है। कौन बुला सकता है? स्पीकर। फॉर एग्जाम्पल 543 लोग बैठे हैं, मुझे नहीं चाहिए 543 लोगों की, मुझे तो बस मंत्री चाहिए, यहां पे बड़े बड़े मंत्री चाहिए, कैबिनेट मिनिस्टर चाहिए, या ऑपोजिशन पार्टी के कुछ सीनियर सीनियर मेंबर्स चाहिए। तो मैं एक सीक्रेट मीटिंग भी बुला सकता हूं क्योंकि मैं स्पीकर हूं। आप में से 100 बच्चे हैं मेरे पास, 100 बच्चों ने एडमिशन ले ली हुई है, 100 बच्चों में से सौ बच्चों में से कुछ ऐसे चुनिंदा बच्चे हैं जो मुझे लगता है कि आईएएस बन जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल, वैसे तो मैं ऐसा नहीं करूंगा कि मैं उनको अलग से बुलाऊंगा, ठीक है ना, सबके सामने सब इक्वल इक्वल बात है, लेकिन स्पीकर को लगे कि कुछ ऐसा कुछ डिस्कस करना है तो हम सीक्रेट मीटिंग भी बुला सकते हैं। कौन? स्पीकर बुला सकता है। उस सीक्रेट मीटिंग के अंदर जो भी स्पीकर कहेगा, मतलब जो जिसको भी चाहेगा वो उस मीटिंग में होगा। कोई स्ट्रेंजर बाहर का बंदा आ सकता है, बिल्कुल आ सकता है, लेकिन जब तक स्पीकर नहीं चाहेंगे। कोई और एमपी, कोई और एमपी आ सकता है, नहीं आ सकता जब तक स्पीकर नहीं चाहते। कहने का मतलब यह है कोई भी सीक्रेट मीटिंग बुलाई जा सकती है और आपके स्पीकर उसमें बात करेंगे कि कौन बंदा आएगा कौन बंदा नहीं आएगा। एक केस होता है मनी बिल का case. Money bill, money bill article 110। एक बिल को मनी बिल तब कहा जाता है जब स्पीकर के साइन हो जाए। तो दैट मींस मनी बिल को मनी बिल तब कहा जाएगा जब स्पीकर के साइन हो जाएंगे। तो that means speaker's decision is final. जब तक स्पीकर नहीं कहेंगे कि ये मनी बिल है तब तक वो मनी बिल कहलाया नहीं जाएगा। तो this is very very important point, clear. चलिए अगला बात करते हैं। और अगेन मैंने आपको बताया था जो है आपका डिफेक्शन के बारे में मैंने आपको बात करी थी, समझ आ गया?
जी, मैंने आपको बताया था कि अगर किसी बंदे ने पार्टी चेंज कर ली हो तो एंटी डिफेक्शन लॉ बताया था मैंने, और उस केस में स्पीकर उसको हटा देंगे। एक बताया था आपको मैंने क्वालिफिकेशन के बारे में, क्वालिफिकेशन में राष्ट्रपति हटाएंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के साथ बात करके। लेकिन अगर आपने जीत के पार्टी चेंज कर ली तो उसमें कौन हटाएगा आपको? स्पीकर हटाएगा। क्योंकि मैं देख रहा हूं ना, तो आप यहां बैठे थे, यहां उठ के यहां के कैसे चले गए, तो that means जो सामने बैठा होगा वो कहेगा कि आपको हटाया जाएगा अब। तो उस केस में जब भी आपने डिफेक्शन के कारण, पार्टी बदलाव के कारण अगर आपको हटाया जा रहा है, पार्टी बदलाव के कारण आपको हटाया जा रहा है, तो उस केस में कौन हटाएगा? स्पीकर आपको हटाएंगे। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट थी उन्नीस सौ बानवे की, और उसमें बात करी गई थी जो स्पीकर अगर कोई ऐसा डिसीजन लेते हैं तो वो जुडिशियल रिव्यू के अंतर्गत आएगा, तो उनको देखना पड़ेगा संवैधानिक, मतलब अगेन सुप्रीम कोर्ट उसमें डिसीजन देगी कि हाँ इसमें स्पीकर का कोई हित तो नहीं था, स्पीकर ने जानबूझ के तो नहीं किया, ये सुप्रीम कोर्ट देख सकती है। तो this is very very important point, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो मैंने रेड कलर में डाला हुआ है। तो this is super super important point, ये पेपर में आता है। ये जितने भी स्टेट पीसीएस के exam हैं, यूपीएससी, सीडीएस, सीपीएफ के exam है, जो बड़े एग्जाम्स हैं, थोड़ा सा लेवल अप होता है, बट आजकल तो लेवल अप लेवल डाउन कुछ है ही नहीं है। आजकल जो है रेलवे के exam में बड़े-बड़े क्वेश्चन पूछ लेते हैं, एसएससी के exam में बड़े-बड़े क्वेश्चन पूछ लेते हैं। तो इसीलिए ध्यान रखें कि मैं हर चीज को लेके चल रहा हूं, चाहे वो स्टेट पीसीएस पढ़ रहा है, चाहे वो सीडीएस, सीपीएफ, यूपीएससी क्लियर, और चाहे एसएससी का बच्चा बैठा है, चाहे रेलवे का बच्चा बैठा है, तो आप कोई भी बच्चा बैठे हैं तो आपको सारे पॉइंट बताए जा रहे हैं यहाँ पे कि आपको छोड़ना नहीं है, पेपर में कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन आ सकता है। तो मेरे लिए सब इक्वल है, पॉइंट समझ आया? सो that's why हम इस, इसी तरीके से जो पूरी डिटेल में हम डिस्कस करते हैं ताकि आपका कोई भी पॉइंट छूटे ना। तो यहां पे बात करते हैं, he act as a ex officio chairman of the Indian parliamentary group of the inter parliamentary union. तो that is very very important. Inter parliamentary union जो है इंटर पार्लियामेंट्री ग्रुप का है, उसका एक्स ऑफिशियो चेयरमैन इसको बनाया जाएगा। This is very very important point. Clear हो गया आप लोगों को जी? सो, दूसरा पॉइंट देखिए, he also act as ex officio chairman of the conference of the presiding officers of legislative bodies in the country. ध्यान से समझिए क्या बोल रहा हूं मैं। जो भी आपकी कॉन्फ्रेंस होगी लेजिस्लेटिव बॉडीज की, लेजिस्लेटिव मतलब कानून बनाने वाली कोई भी बॉडी है, कोई भी लेजिस्लेटिव बॉडी है, तो उसके अंदर एक्स ऑफिशियो चेयरमैन जो है प्रिसाइडिंग ऑफिसर की तरह कौन एक्ट करेगा? स्पीकर एक्ट करेगा। This is very very important point. Clear? अब जितने भी लोग होंगे पार्लियामेंट्री कमेटीज के, अब पार्लियामेंट्री कमेटीज कौन सी हैं? फॉर एग्जांपल बात कर लेते हैं, public account committee, estimate committee, सौ तरह की कमेटीज और भी हैं, तो उनके जो चेयरमैन होंगे वो अपॉइंट कौन करेगा? आपके स्पीकर ऑफ द Lok Sabha उनको अपॉइंट करेंगे। क्लियर? और उनको सुपरवाइज करेंगे कि हाँ आप इस तरीके से काम कर सकते हैं। This is very important. ये क्वेश्चन जो है यूपीएससी के exam में पूछा गया है, ये मैं आपको बार बार बता रहा हूं, ये क्वेश्चन यूपीएससी के exam में पूछा गया है। He is the chairman of the business advisory committee, rules committee and the general purpose committee. ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि जनरली जो होता है जनरली जो होता है ऑपोजिशन पार्टी का मेंबर ही हमेशा चेयरपर्सन होता है, लेकिन speaker of the Lok Sabha chairman किसके होते हैं? बिजनेस एडवाइजरी कमेटी के, रूल्स कमेटी के और जनरल पर्पस कमेटी के। This is super important point, ये याद रखना, पेपर में बहुत बार क्वेश्चन आया हुआ है ये कि स्पीकर ऑफ द Lok Sabha कौन कौन सी कमेटीज के चेयरपर्सन होते हैं। वहां पे ऑप्शन में डाल देंगे, ये तीनों डाल देंगे, फिर डाल देंगे one only, two only, one two, one two three, all of the above, none of the above, इस तरीके की कोई भी ऑप्शन डाल सकता है एग्जामिनर, तो ये ध्यान रखना। तो ये आपके चेयरमैन होंगे स्पीकर ऑफ द Lok Sabha. अब बात करते हैं, मैंने आपको बताया था कि इनको हटाया जा सकता है स्पीकर ऑफ द Lok Sabha को, चौदह दिन पहले हमें इसको बताना पड़ेगा और कौन सी मेजोरिटी चाहिए हमें ऑलरेडी बताया था मैंने आपको, that is the absolute majority, ये आपको मैंने बता दिया था एब्सोल्यूट मेजोरिटी से, क्लियर। लेकिन इसको डिस्कशन करने के लिए पचास लोगों की मंजूरी चाहिए। पचास लोगों की मंजूरी का मतलब यह है कि जितने भी आपके Lok Sabha के अंदर मेंबर बैठे हैं ना, उसमें से पचास लोग ऐसे होने चाहिए जो कह रहे हो कि ठीक है हम इसको हटाएंगे, स्पीकर को हम हटाना चाहते हैं। तो पचास लोग जब तक नहीं कहेंगे तब तक उसको हटाया नहीं जाएगा। समझ आ रहा है? कुछ ज्यादा तो नहीं हो रहा? समझ आ रही है तुम्हें? नॉलेज समझ आ रही है? पहले तो मुझे यस और नो बताओ, फिर हम आगे बढ़ेंगे। समझ आ रहा है तुम्हें? कुछ ऐसे तो नहीं हो रहा कि सर इतना, सर इतना डिस्कशन? भाई डिस्कशन ऐसे ही होते हैं, ये ऐसे नहीं टॉपिक चलाने लगा हूं मैं बीच बीच में कि आपको टॉपिक पढ़ाता हूं। समझ आ रहा है तुम लोगों को? जब मतलब ऐसे चल रहा है ऊपर से भाई निकल रहा है निकल रहा है, सर इतना नहीं, सर मेरे exam में नहीं आता, कहीं एग्जामिनर तो नहीं हो। काफी बच्चे एग्जामिनर बन जाते हैं ना कमेंट सेक्शन में, अरे सर ये तो नहीं आएगा हमें, अरे सर ये थोड़ा आएगा हमें, कुछ बच्चे ऐसे भी बन जाते हैं। अच्छा एक बच्चा कह रहा है कि सर रिपीट कर दीजिए। अरे बेटा मैं दो घंटे हो गए बक बक करते हुए, ठीक है, अब दो घंटे की क्लास तो मैं दोबारा से समझाने वाली है। अरे यार फास्ट तो नहीं, मैं बहुत धीरे समझा रहा हूं। हमने क्लास साढ़े नौ बजे स्टार्ट करी थी, साढ़े दस बज गए हैं, और हालांकि आधे घंटे का टॉपिक है ये Lok Sabha का। मैंने बहुत डिस्कशन में करा है कि आपको एक भी पॉइंट के ऊपर आप कहीं कंफ्यूज ना हो जाएं।
<laughs> समझ आ रहा है तुम्हें? हाँ, कौन सी कमेटी का चेयरपर्सन है वो, कौन सी कमेटी का एक्स ऑफिशियो चेयरपर्सन हो रहा है, तो ये थोड़ा सा ध्यान से। चलिए जी, बहुत बढ़िया। एब्सोल्यूट मेजोरिटी की बात मैंने आपको कर ली थी। अब जो स्पीकर की पोजीशन होती है, जैसे हम कहते हैं ना कि first citizen of India is राष्ट्रपति, second citizen of India is vice president, ये सब बात करते हैं हम लोग, ठीक है। तो अब बात करते हैं जो स्पीकर ऑफ द Lok Sabha है, स्पीकर ऑफ द Lok Sabha की जो सीट है ना, वो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के बराबर होती है, ये याद रखना। So this is important one, this is very very important one, clear? कि जो हमारे स्पीकर ऑफ द Lok Sabha होते हैं उनकी सीट इक्विवेलेंट किसके होती है, दैट इज द किसके, स्पीकर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के बराबर की सीट होती है इनकी, मतलब ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस में। अब बात कर लो जी, स्पीकर अपॉइंट कर दिए, अब आ जाओ डिप्टी स्पीकर के ऊपर। अब डिप्टी स्पीकर क्या होगा, स्पीकर का इलेक्शन हो गया, अब डिप्टी स्पीकर कैसे होगा, जो सदन है ना, सदन में से चुन लिया जाएगा, जिसके पास ज्यादा वोटें होंगी उसको डिप्टी स्पीकर बता दिया जाएगा। सो वही बात करते हैं। और अगेन मैंने आपको बताया था कि स्पीकर अगर एब्सेंट होते हैं तो deputy speaker as a chairperson की तरह एक्ट करते हैं। स्पीकर अगर अपना रेजिग्नेशन देना चाहे तो किसको देगा, डिप्टी स्पीकर को। और डिप्टी स्पीकर अगर रेजिग्नेशन देना चाहे तो किसको देंगे, स्पीकर ऑफ द Lok Sabha को ही अपना जो है रेजिग्नेशन देंगे। समझ आ गया आप लोगों को जी, क्लियर? तो यही बात यहां पे लिखी गई है, लिखी गई है। अगेन इसको भी हटाना है, डिप्टी स्पीकर को भी हटाना है, तो चौदह दिन का इनको समय दिया जाएगा कि आपको हटाने की जा रहे हैं, हम हटाने जा रहे हैं। क्लियर जी? So this is very important, clear? अब इनकी ड्यूटीज अगेन वही सेम, प्रिविलेजेस, पावर्स, सब चीजें जो हैं इनकी सेम आएंगी, जैसे कि हमने बात करी थी वहां पे, दैट इज द स्पीकर की बात करी थी, सेम पावर्स हैं। स्पीकर अगेन वही चीज आती है, अगर स्पीकर एब्सेंट हुआ ना तो डिप्टी स्पीकर स्पीकर बन जाएगा, वो स्पीकर की तरह एक्ट करने लग जाएगा, उसकी पावर्स इसके पास आ जाएंगी। तो मतलब घुमा फिरा के वही चीजें आ रही हैं। But the deputy speaker has one special privilege is that wherever he is appointed as a member of the parliamentary committee, he automatically becomes a chairperson. अगर डिप्टी स्पीकर को अगर डिप्टी स्पीकर को किसी भी पार्लियामेंट्री कमेटी का मेंबर बना दिया जाए तो ऑटोमेटिकली वो क्या बन जाएगा, deputy speaker as act as a chairman of that particular committee. ये सुपर इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये वाला। सो ये याद रखना, इसके पास एक प्रिविलेज है कि अगर इसको आप किसी भी कमेटी का मेंबर बनाएंगे तो ये एक्ट एज ए चेयरमैन बात करेगा, ये याद रखने वाला पॉइंट है। Clear? So this is the super important point, ठीक है। अब आ जाओ पैनल की बार ऊपर, मैंने आपको बताया था ना, स्पीकर एब्सेंट है तो डिप्टी स्पीकर, दोनों ही अगर एब्सेंट है, अगर दोनों ही एब्सेंट है तो उस केस में क्या होगा, तो उस केस में एक पैनल होगा और पैनल से बंदों को लिया जाएगा और दस लोग होंगे जो भी होंगे इसमें, ठीक है, फिर उसको वो सीट मिल जाएगी।
मतलब प्रेसिडेंट समझ गए ना आप लोग, तो डैट मीन स्पीकर एब्सेंट है, डिप्टी स्पीकर आ गया, डिप्टी स्पीकर भी एब्सेंट है तो इनमें से किसी पर्सन को अपॉइंट कर दिया जाएगा। तो डैट मीन दस लोगों से ज्यादा जो है इस पैनल में लोग नहीं होंगे। स्पीकर जो है स्पीकर की एब्सेंट में डिप्टी स्पीकर और डिप्टी स्पीकर की एब्सेंस में ये आपके जो लोग होंगे पैनल के लोग जो हैं एज ए चेयरमैन की तरह काम करेंगे। This is very very important point, clear. और अगर और अगर स्पीकर एब्सेंट है ना तो डिप्टी स्पीकर भी एब्सेंट है, तो उन वो पीछे से इन पैनल में से एक बंदे को अपॉइंट करके जाएंगे कि हाँ तुम एज ए चेयरमैन की तरह काम करोगे। मैंने आपको बताया था कि कुछ पॉइंट्स एक ऐसे पॉइंट्स हैं जो आपको नॉलेज में लेने हैं, याद रखने हैं, समझने हैं। पॉइंट समझ आया? तो चलिए जी, ये स्पीकर मैंने आपको बता दिया, प्रोटम स्पीकर के बारे में सीनियर मोस्ट मेंबर की बात करी थी मैंने, प्रेसिडेंट इनको शपथ दिलाते हैं, टेम्परेरी हाउस है। Now the part is the, देखिए ध्यान से समझिए, पेपर में पेपर में पूछा जाता है head of Lok Sabha, leader of Lok Sabha, ये ये मैं बाद में बात करूंगा, ठीक है, और ऑपोजिशन लीडर के बारे में। तो हेड ऑफ the Lok Sabha मैंने अभी बताया था कौन है, स्पीकर है। लेकिन लीडर ऑफ the Lok Sabha कौन होगा? जो मेजोरिटी पार्टी से होगा। मेजोरिटी पार्टी मतलब क्या होगा? जिसके पास बहुमत होगा। अब बहुमत किसके पास है हमारी Lok Sabha में? अभी बीजेपी के पास। तो डैट मींस वहां का बंदा क्या होगा? एज ए लीडर। और वहां पे कौन है? प्रधानमंत्री। तो डैट मींस प्रधानमंत्री Modi is now the leader of the Lok Sabha. Point समझ आया आप लोगों को? और स्पीकर हमारे अलग हैं और ये लीडर हैं, ध्यान रखना है ये पॉइंट। हेड और हेड और जो है लीडर में कंफ्यूज मत हो जाना, क्लियर, ये याद रखना। So leader of the Lok Sabha मैंने आपको बता दिया, जो आपकी मेजोरिटी पार्टी का मेंबर होगा वो होगा। अगर ये पॉसिबिलिटी हो सकती है कि राज्यसभा का member as a prime minister हो, बिल्कुल प्राइम मिनिस्टर हम किसी को भी अपॉइंट कर सकते हैं लोग जी, क्योंकि देखो फॉर एग्जांपल फॉर एग्जांपल समझ के चलो, मैं बीजेपी पार्टी से हूं, ठीक है, और मेरे सदस्य बैठे हैं यहाँ पे, हम क्योंकि बीजेपी इसलिए वर्ड यूज कर रहे हैं क्योंकि अभी हमारी, आपको तो समझ आएगा क्योंकि रनिंग गवर्नमेंट जो है बीजेपी की है, तो समझ आ जाएगा आपको इसीलिए। बीजेपी पार्टी से हूं मैं, तो मेरे सदस्य बैठे हैं, हमने आप हम Lok Sabha में बैठे हैं, Lok Sabha में बोला नहीं हम में से कोई जो पर्सन है वो प्राइम मिनिस्टर नहीं बनेगा, हम में से कोई बंदा प्राइम मिनिस्टर नहीं बनेगा, फिर कौन बनेगा? राज्यसभा से चुन लो। राज्यसभा में जो कोई भी बंदा बीजेपी का बैठा होगा उसको हम प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट कर सकते हैं। तो डैट मींस ये जरूरी नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर Lok Sabha से होगा, ये जरूरी नहीं है कि कहां से होगा, प्राइम मिनिस्टर Lok Sabha का भी हो सकता है, मतलब Lok Sabha से भी हो सकता है, वो राज्यसभा से भी हो सकता है। जैसे कि एक, एक बात करता हूं मैं आप लोगों को, डॉक्टर मनमोहन सिंह, डॉक्टर मनमोहन सिंह राज्यसभा के मेंबर थे जब वो एज ए प्राइम मिनिस्टर बने थे, क्योंकि सोनिया गांधी जीती थी तो उस टाइम पे वो बवाल मचा, वो अलग बात है। तो उस टाइम पे जो कांग्रेस है वो जीती थी, तो कांग्रेस ने किसको अपॉइंट किया? दैट इज कांग्रेस की मेजोरिटी पार्टी ने किसको अपॉइंट किया? मनमोहन सिंह जी को। मनमोहन सिंह जी कहां से बिलोंग करते थे? राज्यसभा से, क्योंकि कांग्रेस से वहां से थे। तो दैट मींस ये जरूरी नहीं है प्रधानमंत्री जो है वो Lok Sabha से होगा, प्रधानमंत्री जो है वो राज्यसभा से भी हो सकता है। प्रधानमंत्री हम किसी भी पर्सन को अपॉइंट कर सकते हैं, मेजोरिटी पार्टी ने बोल दिया कि हाँ ठीक है इसको अपॉइंट करो, कर दो। दैट मींस हम किसी पर्सन को बाहर के सड़क वाले बंदे को उठा के भी प्रधानमंत्री बना सकते हैं, लेकिन उसमें एक पॉइंट ये होता है कि उस बंदे को छह महीने के अंदर अंदर, छह महीने के अंदर अंदर जो है मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनना पड़ेगा, चाहे वो Lok Sabha का मेंबर बन जाए चाहे वो राज्यसभा का मेंबर बन जाए। तो इट मींस हम किसी भी पर्सन को अगेन राष्ट्रपति अपॉइंट करेंगे, मैंने आपको बता दिया, ऐसे नहीं कि ये ये वर्ड वैसे बोलने वाला था कि सड़क से बंदे को उठा लेके, तो ये तब तक नहीं होगा जब तक आपकी पार्टी नहीं चाहेगी, जब तक राष्ट्रपति उसको अपॉइंट नहीं करेंगे। तो दैट मींस ये जरूरी नहीं है कि एमपी ही आपका प्रधानमंत्री होगा, नहीं, ये भी जरूरी नहीं है। तो ये भी जरूरी नहीं है कि वो Lok Sabha का एमपी होगा या राज्यसभा का एमपी होगा। ये वर्ड मैं जो यूज कर रहा हूं ना आप लोगों को समझाने के लिए वर्ड यूज हो रहे हैं, अदरवाइज क्योंकि मैं वो भाषा यूज कर रहा हूं आपको कि जो आप समझते हैं, लोकल भाषा जिसे हम कहते हैं, तो इसमें कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएंगे। पॉइंट समझ आया? सो दैट मींस कोई भी पर्सन जो है उसको हम बिठा सकते हैं और ये बात हमने कर दी है। Next point is the leader of the opposition. अब Lok Sabha में लीडर तो अपॉइंट कर दिया, हेड भी मैंने आपको बता दिया, तो लीडर ऑफ ऑपोजिशन गवर्नमेंट भी हो सकता है, लेकिन ऑपोजिशन के पास अगेन 543 सीट्स है ना, तो उसके पास 10% सीटें होनी चाहिए, तो हम उसमें से एक पर्सन को लीडर ऑफ ऑपोजिशन अपॉइंट कर सकते हैं। जिस पार्टी ने भी 55 सीटें जीती होंगी, सपोज करो कि दो पार्टीज ऐसी हैं जिसने 55 एक 60 ऐसे सीट जीती होगी, तो इसमें मेजोरिटी किसकी आ गई? 60 वाले की, तो इसका इस पार्टी का जो मेंबर होगा वो लीडर ऑफ ऑपोजिशन अपॉइंट कर दिया जाएगा। तो लीडर ऑफ ऑपोजिशन जो होगा पार्लियामेंट में होगा, जिसके पास लार्जेस्ट ऑपोजिशन पार्टी, जिसके पास लार्जेस्ट मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होंगे ऑपोजिशन पार्टी में, वो बंदा अपॉइंट किया जाएगा। पॉइंट क्लियर हो गया आप लोगों को? सो ये देखो 10% दैट इज 55 सीट जिसके पास होंगी वो होगा। लीडर ऑफ द ऑपोजिशन जो है ये आपका मतलब पर्सन अपॉइंट ही नहीं होता था पहले। इसका जो चीज हमने बात करी थी, ये एक स्टैट्यूटरी प्रोविजन आई थी जिसमें हम उसकी सैलरीज और सब चीजें अलाउंसेस वगैरह हमने बात करी पार्लियामेंट्री एक्ट 1977 द्वारा, 1977 द्वारा, 77 द्वारा उनकी सैलरी अलाउंस क्या होंगे क्या नहीं, कैसे नहीं होंगे, ये सब उसमें घोषित किया गया था। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। और ये जितने भी कैबिनेट मंत्री होते हैं, कैबिनेट मंत्री जो हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग पावर होती है जिनके पास, कैबिनेट मंत्री के बराबर की सीट इसको मिलती है ऑपोजिशन पार्टी के मेंबर को, और प्लस उनको सैलरी जो भी अलाउंस मिलता है, जो भी फैसिलिटी मिलती है, सेम ऑपोजिशन पार्टी का जो लीडर होगा उसको सब कुछ सेम मिलेगा जो कैबिनेट मंत्री को मिलता है। ये ध्यान रखना, this is very very important point, clear. अब मैंने आपको बताया कि सैलरी अलाउंस वगैरह जो है सेवनटीन सेवन, अ, उन्नीस सौ सतहत्तर के एक्ट के अकॉर्डिंग इसको मिलेगा। मैंने आपको यह भी बताया था लीडर ऑफ ऑपोजिशन का पर्सन जो है ये हमारे जब Lok Sabha पहली बनी थी तो उसमें था ही नहीं, ये बात थी ही नहीं, क्लियर। लेकिन ये ऑफिस कब बनाया गया था? 1969 में इसको बनाया गया था और उसके इसको पहली बार यहां पे रिकॉग्निशन मिली थी। और इसकी जो पोस्ट थी 1980 और 89 के बीच में जो है एब्सेंट थी। ये भी पॉइंट आपको पढ़ लेना है, कई बार ऐसा मतलब वन लाइनर में क्वेश्चन आ जाता है तो पता होना चाहिए। तो that means 69 में इसको क्रिएट किया गया था, 80 और 89 के बीच में ये लीडर ऑफ ऑपोजिशन की बात हुई नहीं थी। So this is very very important point, clear. तो I think आप लोगों को समझ आ गया। Lok Sabha के बारे में हमने पूरा पढ़ लिया, members, qualification, disqualification, speaker of the lok sabha, deputy speaker of the lok sabha, leader of the house, opposition leader, ये सारे पॉइंट्स हमने डिस्कस कर लिए, पावर्स, प्रिविलेजेस जो है सब बातें कर ली। अब आप मुझे इन क्वेश्चंस का आंसर बताएंगे जो स्क्रीन के ऊपर लिखे हुए हैं, और इस क्वेश्चन का आंसर बताइए फटाफट कि क्या इसका आंसर बनेगा। चलिए, ये आपको एक आ, मतलब ऐसे लगा लो, तुम कहते रहते हो ना कि सर जो GA Live का Batch है उसमें डेमो दे दो, ये एक तरह से डेमो है, मैं आपको बता दूं ये एक तरीके का डेमो है। तो डेमो ही समझ लो उस चीज को कि GA Live का डेमो है ये। और मैं आपको बता दूं ऐसे ही डिटेल में हम प्रॉपर तरीके से डिस्कशन करेंगे हमारे GA Live जो सिलेक्शन Batch है हमारा उसमें। और अगर आप लोगों ने studyiq का कोई भी कोर्स परचेज कर रखा है तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं और उस Batch में आपको एडमिशन लेने के लिए एक स्पेशल डिस्काउंट कूपन मैं आपको प्रोवाइड करूंगा अगर आपने studyiq ऐप से कोई भी कोर्स ले रखा है। ठीक है, तो फटाफट इसका आंसर बताइए। In which year house of people was named as lok sabha? ये डिस्कशन में आया ही नहीं था पॉइंट, ये पॉइंट डिस्कशन में आया ही नहीं था, लेकिन ऐसे क्वेश्चन मैं आपको करवाऊंगा। ठीक है, अगेन LIVE Batch में पॉइंट समझ आया। तो ये क्वेश्चन मैंने डिस्कस नहीं किया था, so that is in the 1954। सो इसका आंसर क्या बनेगा? 1954 is the correct one. Clear. अब आ जाओ दूसरे क्वेश्चन की तरफ। How many seats are reserved for representatives of the SC and ST in the lok sabha? SC ST की जो सीटें हैं रिजर्व करी गई हैं, कितनी सीटें रिजर्व हैं? आपको मैंने बताया था एससी की 84 है और एसटी की कितनी है? 47 है। अब इसको जोड़ लो, इसको जोड़ लो, आंसर आपके सामने आ जाएगा। 39 कह रहे, अरे कहां 39 भाई, कहां चल रहे हो तुम लोग?
बताया था मैंने आपको ये कितनी सीटें रिजर्व हैं। अब इनको जोड़ लो, इसका आंसर क्या बनेगा 131, क्योंकि एग्जामिनर ने क्या कर दिया, आपके ब्रेन के साथ खेल लिया। यहां पे मैंने आपको बताया है पॉलिटी जितना इजी लगता है ना, उतना ही सिंपल क्वेश्चन को इतना एग्जामिनर ऐसे घुमाता है कि आप उसको गलत करते हैं। समझने में, याद करने में, पढ़ने में बहुत मजा आएगा। अरे वाह यार इतना सिंपल, अरे ये ऐसे तो ये इजी सा क्वेश्चन है। जो मैंने पॉइंट्स आपको बताए हैं ना आज के लेक्चर में, आपको लगेगा कि यार इतने इजी। एक क्वेश्चन पूछा था मैंने लोकसभा स्पीकर का, उसी में ही आप डामाडोल हो गए थे, समझ आ गया? तो ध्यान से समझ के करो चीजें। तो यहां पे आंसर क्या बनेगा आपका 131। चलिए अगला आंसर बताओ। Who was the first deputy speaker of the Lok Sabha? आपको पता है जीवी मावलंकर तो थे हमारे पहले लोकसभा स्पीकर, लेकिन अब यहां पे बात किसकी आ गई, डिप्टी लोक स्पीकर की बात आ जाती है। तो डिप्टी लोक स्पीकर हमारे पहले कौन थे? That is M Ananthasayanam Ayyangar ji, Ayyangar ji, M Ayyangar. Answer number C is the correct answer. अच्छा, एक दिल, दिल तोड़े आशिक यहां पे बैठे हैं। एग्जामिनर, एग्जामिनर बच्चा थोड़ा है और वो तो क्या करेगा, दिमाग से खेलेगा। यहां तो लोग दिल से खेल लेते हैं, ये बाहर मिलते ना तो मुझे, मैं बताता तुम्हें दिल, ठीक है, पढ़ लो। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, अगला क्वेश्चन बताओ। ये बच्चे ने आज मेरे से एक क्वेश्चन पूछा था, एक बच्चे ने मैसेज किया था, मैंने वही क्वेश्चन डाल दिया तो ताकि आपको समझ आ जाए। इसका आंसर बताओ। ये क्वेश्चन अगर तुम्हें नहीं बताया ना, इस क्वेश्चन के पीछे मत्था पकाई इतनी करी थी मैंने अभी आज के लेक्चर में ही, और ये अगर नहीं आया ना तो तुम समझ लो कि तुम पढ़ नहीं रहे थे, तुम बस यहां पे मैसेज मैसेज खेल रहे थे। बताओ आंसर फटाफट। Who among the following preside over the Lok Sabha in the absence of speaker or the deputy speaker? दोनों ही एब्सेंट हैं, फिर कौन बैठेगा? A member appointed by the president, a member nominated by the member of the parliament present in the house, a person from the panel formed by the speaker of the Lok Sabha, a senior most member of the house. ये तो बता दो। Yes, answer number C, that is जो पैनल बनाया होगा स्पीकर ने, मैंने आपको बताया था ना 10 लोगों का पैनल होगा, वहां से है ये। समझ आया? ये इस तरीके से हम डिस्कस करते हैं हमारे टॉपिक को, और इसी तरीके से हम डिस्कस करेंगे हमारे लाइव बैच जो कि हमारा सिलेक्शन बैच है। सिलेक्शन बैच इसीलिए क्योंकि यहां से सिलेक्शन निकाल के दिखानी है मुझे, और मैं दिखाऊंगा, पॉइंट समझ आया? तो इस सिलेक्शन बैच को आप ले सकते हैं। थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त को इसकी क्लासेस स्टार्ट हैं शाम को सात बजे। क्लियर? शाम को सात बजे क्लासेस स्टार्ट हैं, नौ दिन रह गए हैं, तो अगर आप इसमें बैच में एडमिशन लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं। प्रॉपर तरीके से जैसे आज हमने क्लास डिस्कस करी है, प्रॉपर तरीके से ऐसी क्लास डिस्कशन में आएगी। एक टॉपिक को हम डिस्कस करेंगे, प्रॉपर डिटेल में हम डिस्कस करेंगे, क्वेश्चंस भी करवाऊंगा, ऐसे एमसीक्यूज भी बीच में डालूंगा और ये सारी चीजें आपको मिलेंगी। क्लियर? और ये कोर्स आप कहां से परचेज कर सकते हैं? studyIQ ऐप से या वेबसाइट्स के ऊपर। तो जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आएगा होम पेज, यहां पे दिखेगा सर्च बार, सर्च बार में डाल देना लाइव, तो आपको सीधा अगर लाइव डालेंगे तो आपको सीधा ऐसे कोर्स नजर आ जाएगा, live general awareness by doctor Vipan Goyal. और ये हमारा एक सिलेक्शन बैच है, इसको क्लिक करना और इसमें आप अपना जो भी है कूपन कोड लगा के जो भी डिस्काउंट है ले सकते हैं। एक चीज मैं आपको और बता दूं, अगर आप लोगों ने किसी ने भी studyIQ ऐप से कोई भी कोर्स परचेज कर रखा है, चाहे मेरा कोर्स परचेज किया हुआ है, चाहे किसी अन्य फैकल्टी का, या कोई भी कोर्स परचेज किया हुआ है, और आप अगर एडिशनल डिस्काउंट चाहते हैं तो आप मुझे मैसेज करना, आपने कौन सा कोर्स परचेज किया हुआ है तो मैं आपको एक कूपन कोड दूंगा, इसमें एडिशनल डिस्काउंट आपको और भी मिल जाएगा। क्लियर हो गया आप लोगों को? और अगर आप एमसीक्यू की फॉर्म में पढ़ना चाहते हैं, सिर्फ एमसीक्यू की फॉर्म में, तो आप हमारा टेन थाउजेंड एमसीक्यू कोर्स ले सकते हैं। अगेन यहां पे डाल देना सर्च बार में टेन थाउजेंड, तो आपको कोर्स नजर आ जाएगा। क्लियर? और ये सिलेक्शन बैच जो है हमारा इकतीस तारीख को स्टार्ट होगा, सिर्फ और सिर्फ नौ दिन रहते हैं यहां पे। क्लियर हो गया आप लोगों को? और यस, बिल्कुल लाइव बैच होगा जिसमें हम क्वेश्चन डिस्कशन भी करेंगे इसी तरीके के साथ। समझ आया? यस। और प्लस ये जो है आप टेलीग्राम के साथ मेरे से जुड़ सकते हैं। एक लाख चालीस हजार बच्चे जहां पे जुड़े हुए हैं, सारे लेक्चर्स, पीडीएफ और जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट, वो मैं यहाँ पे शेयर कर देता हूं। और यहीं पे मैं एक लिंक भी शेयर कर दूंगा, तो आप मुझे मैसेज भी कर सकते हैं, अगेन कोर्स को परचेज भी कर सकते हैं सीधा का सीधा। और आप फेसबुक के ऊपर फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम के ऊपर आप मुझसे पूछ सकते हैं, कोई भी चीज डाउट हो आपके दिमाग में, इसमें ज्वाइन करें। और अगेन ये मेल आईडी है, कोई क्वेश्चन पेपर डाउट्स कुछ भी हो आपके दिमाग में यहां से पूछ सकते हैं। क्लियर हो गया जी? So thank you so much guys, all the very best. अच्छे से पढ़ें, अच्छे से तैयारी करें और इस बैच में जल्दी से जल्दी एडमिशन आप ले सकते हैं। Thirty first of thirty first of August को पहली क्लास है मेरी, हिस्ट्री से मैं स्टार्ट करने वाला हूं, एंशिएंट हिस्ट्री हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। बहुत धमाकेदार लेक्चर बनाने मैंने स्टार्ट कर दिए हैं, जैसे ये वाला लेक्चर था इसी तरीके से बहुत माँ के ध्यान जो चीजें करने वाले हैं हम बहुत तरीके से, तो अब बहुत मजा आएगा। मैं बहुत एक्साइटेड हूं इस बैच के लिए and this is a selection batch. Clear? So thank you so much guys, all the very best, good luck, take care, जय हिंद।